इसमें कभी सुना करते थे कि क्रांती भीर से नहीं आती, क्रांती तो मुठी बर लोग लाते हैं और मुठी बर लोग अगर कोई बात उनके गले उतर जाए तो फिर वो आगे से आगे आगे से आगे शब्द एक से दूसरे जगा पहुंचता है और इसे प्रकार क्रांती का सुत्रपात होता है अब इसलिए मैं मानमी राजीर जी से अनुरोद करूँगा कि वे अपनी सारगरवित वारता से हमको लभामित करें आज की इस विचार गोश्टी में उपस्थित सभी जैपुर के सम्माननिय नागरिक बंदो नंच पर बैठे हुए आदरनिय श्री धूट जी रोटरी क्लब के पूरव प्रांथ पाल महुद है मैं आपके सामने भारत देश की आज की एक बहुत गंभीर विशे पर वारता करने की तैयारी में हूँ और वो गंभीर विशे क्यों है क्योंकि हमारे देश में पिछले 10-12 वर्षों से या भी कहें तो 15 वर्षों से सरकार की ओर से बहुत बड़े पैमाने पर एक अभियान चलाया जा रहा है वो है उदारी करण वेश्वी करण ग्लोबलाइजेशन लिब्रलाइजेशन पिछले 10-12 पंदरे वर्षों से जबसे ये अभियान चल रहा है इस अभियान को अगर मैं समझ पा रहा हूँ तो ये ना तो ग्लोबलाइजेशन है ना तो लिब्रलाइजेशन है ये भारतिय समाज का अमेरिकनाइजेशन करने की कोशश हो रहे है क्योंकि अगर ग्लोबलाइजेशन की हम बात करें और liberalization की बात करें तो वो बात कुछ दूसरे तरह की होती है जैसे हम कहते हैं कि दुनिया जो है ना सब के लिए खुली है अगर दुनिया सब के लिए खुली है और बार बार एक महावरा इस्तेमाल होता है कि अब पूरा विश्व एक गाउं हो गया है कोई कहीं भी आ सकता है कोई कहीं भी जा सकता है तो इस द्रश्टी से मैंने उदारी करण वैश्वी करण को समझने की कोशिश की है कि क्या सच में दुश्व एक गाउं हो गया है तो मेरे मन में जो प्रश्ण आता है वो और जो हो रहा है वो दोनों को जब मैं देखने की कोशिश करता हूँ तो पता चलता है कि ऐसा तो कुछ भी नहीं हो रहा है अगर हम globalization का सही अर्थ माने तो भारती माननिता में और भारत की संस्कृती में सब्विता में वसुदह कुटुम्ब कम कहा गया है कि सारी वसुदह पूरी प्रथवी हमारा एक परिवार है कुटुम्ब है जिसमें हर कोई स्वतंत्र है अपनी इक्षा से दूसरों की सीमाओं का सम्मान करते हुए कुछ करने के लिए हमारी तो भारत की माननिता कुछ इस तरह की है लेकिन क्या दुनिया में वैश्वी करन और उधारी करन के नाम पर जो हो रहा है वो वैसा ही है तो देखने में आता है कि हो ये रहा है कि अमरीका और यूरोप की तरफ से दुनिया के गरीब देशों को जवर जस्ती दबा कर एक तरफा उनको अमरीका और यूरोब की वस्तों का, सेवाओं का बाजार बनाने की तैयारी और कोशिश हो रही है जब हम सही वैश्वी करण की बात करते हैं तो उसका मतलब यह है कि जिसके पास जो कुछ है कहते हैं न कि दुनिया में अभी भारत में हमारे वरतमान प्रधान मंतरी डॉक्टर मन्मोहन सिंग इस वैश्वी करण उदारी करण के बहुत बड़े पैरोकार हैं और बहुत बड़े समर्धक हैं वो हमेशा एक तरक देते हैं कि दुनिया में सभी लोगों को सस्ती और अच्छी वस्तों का खरीदने का और उपभोग करने का अधिकार है तो ठीक है किसी देश के पास बहुत अधिक मात्रा में सस्ती और अच्छी वस्तों हैं तो वो दूसरे देश में जाकर उनकों बेचे लेकिन इसके विपरीत अगर किसी देश के पास बहुत अच्छा और सस्ता श्रम है तो वो भी किसी दूसरे देश में जाकर बेचे एक तरफ बस्तुएं हैं, एक तरफ श्रम हैं और एक तरफ पूजी है अगर किसी देश के पास बहुत सरपलस में पूजी है बहुत अधिक मात्रा में पैसा है जो पिछले पास 700 वर्शों में किसी एतियासिक प्रक्रिया के तहत इकठा हुआ है जैसे यूरोप और अमेरिका में तो हो तो स्वतंत्र हैं अपना पैसा लेकर कहीं भी जाने के लिए कहीं भी लगाने के लिए, कहीं भी इन्वेस्ट करने के लिए और सारे के सारे नियम काईदे कानून उसी हिसाब से बन रहे हैं डबलू टियो की विश्व व्यापार संगठन की अंतराश्वी मुद्राकोश और विश्व बैंक की जो शर्ते हैं वो कुछ इस तरह की हैं कि अमीर देश अपनी पूझी को लेकर किसी भी देश में जाएं कुछ भी उत्पादन करें विक्री करें और मुनाफा लेकर अपनी देश में आएं तो जब भी उनसे ये बात होती है कि भही आप अपनी पूझी लेकर दुनिया के अगर किसी भी देश में जा सकते हैं तो जिन देशों के पास पूझी नहीं है उनके पास दूसरी कोई चीज है तो वो उसे लेकर दूसरे किसी भी देश में जाने की उनको छूट होनी चाहिए जैसे भारत के बारे में बात करूँ अफरीका के बारे में बात करूँ एशिया के देशों के बारे में बात करूँ तो हमारे पास पूजी अधिक्ता में नहीं है क्योंकि ये कहते हासिक प्रक्रिया के तहट पिछले 500 साल में हमारी पूजी को लूटा गया है गुलाम बनाकर कभी अंग्रेजों के द्वारा कभी फ्रांसीसियों के द्वारा कभी डच लोगों के द्वारा कभी स्पैनिश लोगों के द्वारा समय समय पर हमारे देशों को हमारे जैसे देशों को गुलाम बनाकर हमारी पूजी को लूटा गया तो हमारे पास तो सरपलस में पूजी नहीं है लेकिन हमारे पास सरपलस में श्रम है लेबर है और स्केल्ड लेबर है तो उदारी करण में क्यों नहीं हमको इस बात की छूट होनी चाहिए कि हम हमारे अतरिक्त श्रम को अतरिक्त लेबर को लेकर दुनिया के किसी भी देश में जाएं और उनको वहाँ हम काम पे लगाएं और उनके श्रम का जो मूले मिले वो भारत में लेके आए इसका अर्थ यह है कि हम हमारा दर्वाजा अगर विदेशी पूजी के लिए खोलते हैं तो अमरीका और यूरोप के देशों के दर्वाजे हमारे श्रमिकों के लिए क्यों न खुले भई जिसके पास जो सर्प्लस है वो अपना बेचे बाजार में तो यूरोप और अमेरिका के पास वस्तूओं की अधिकता है और पूजी की अधिकता है क्योंकि वो मास प्रोडक्शन वाले लोग हैं तो अपनी मज़दूरों को उन देशों में जाने की खुली चूट होनी चाङिए अर्थात किसी भी देश में भारत के मज़दूरों को जाने के लिए वीजा एप्लिकेशन क्यों होना चाहिए ग्लोबलाइजेशन में जब उनकी पूजी हमारे देश में आती है और बिना किसी रोक टोक के आती है तो हमारे श्रम को उनके देश में जाने के लिए रुकावट क्यों होनी चाहिए अमरीका और अमरीका समर्थक देशों में वीजा के लिए रुकावट क्यों होनी चाहिए भारत के नागरिकों को दूसरे देशों में जाने के लिए वीजा की आवश्यक्ता क्यों होनी चाहिए क्योंकि हमारे पास शरम है उनके पास पूजी है दुनिया में दोई चीजे होती है जो उत्पादन में मदद करती है या तो पूजी मदद करती है या श्रम मदद करता है और पूजी अकेले तो कुछ नहीं करती बिना श्रम के बिना लेवर के पूजी तो कुछ नहीं कर सकती क्योंकि वो तो अपने आप में मृत वस्तु है उसमें तो जान नहीं है जीवित नहीं है तो हमारे पास जो जीवित है वो हमारा श्रम है तो हम हमारे नागरिकों को श्रमिक बना कर करोडों की संख्या में अमरीका क्यों न भेज दें मान लीजे हमारे बीस करोड श्रमिक है अमरीका उनको ले ले हमारे पास 50 करोड श्रमिक है यूरोप के देश उनको ले ले तब हम उनके देश की पूझी ले ले तो बात बराबर बैठती है और तब हम उसको globalization कह सकते है कि भाई तुमारे पास कुछ अधिक है तो तुम दे रहे हो हमारे पास कुछ अधिक है तो हम दे रहे हैं तुमको ये लेंदेन अगर बराबर के स्थर पर होता है तब तो कुछ ठीक बैठता है और उसको हम globalization कह सकते हैं लेकिन अभी क्या हो रहा है वास्तविक्ता ये है कि हमारे श्रमिक अमरीका ना जा सकें यूरोप के दिशों में ना जा सकें उसके लिए इतने कठोर वीजा के नियम बनाए गए हैं कि आप आसानी से वीजा ले न सकें भारत में हर साल 50 लाख से जादा नागरिक अमरीका के वीजा के लिए application देते हैं और उन मैंसे 45 लाख को एक ही बार में reject कर दिया जाता है 5 लाख मैंसे selection किया जाता है और उस मैंसे मुश्किल से एक अद लाख को या उससे भी कम 87,000 को वीजा दिया जाता है तो हमारे यहां से नागरिक उनके यहां नहीं जा सकते लेकिन उनके यहां से पैसा हमारे यहां आ सकता है अच्छा जब इन देशों के साथ इस तरह की बात होती है तो वो एक तर्क देते हैं तो यह कहते हैं कि अगर हम भारत और भारत जैसे विकाशशील देशों के श्रमिकों के लिए अपने दरवाजे खोल दें तो हमारे देश में तो ओवर पॉपुलेशन हो जाएगा लेकिन उनकी यह बात सच नहीं है यह बहुत बड़ा जूट है क्योंकि वो देश बहुत कम पॉपुलेशन वाले हैं पहले से ही तो इसलिए ओवर पॉपुलेशन होने का कोई कारण वहां दिखाई नहीं देता मैं आपको एक्तुलात्मत तरीके से समझाता हूँ भारत में 110 करोड लोग रहते हैं लगबग इस समय और हमारा जो कुल छेतरफल है उससे दो गुना जादा छेतरफल अमरीका के पास है अमरीका का छेतरफल पूरे देश का हमारे भारत से लगबग दो गुना जादा है और अमरीका में मातर 30 करोड लोग रहते हैं इसका मतलब ये है कि अमरीका में अभी भी 30 करोड लोग और रह सकें इसकी गुंजाईश है तो क्यों नहीं अमरीका की सरकार अपने सारे दरवाजे खोल कर दुनिया के देशों से कहती है कि तुम हमारी पूजी लो और अपने श्रमिक हमें दो तो भारत से 30 करोड श्रमिक हम अमरीका भेज़द है हम भी थोड़े बैलेंस हो जाएं वो भी थोड़े बैलेंस हो जाएं लेकिन अमरीका 30 करोड तो छोड़ दो 3,000 लेने को तयार नहीं अमरीका से भी जादा छेत्रफल कनाडा देश का है कनाडा का छेतरफल तो अमरीका से भी जादा है भारत से तो लगबत तीन गुने से जादा है कनाडा और आबादी उनकी बहुत कम है आप जानते हैं कि कनाडा की कुल आबादी तीन करोड से भी कम है तो तीन करोड की आबादी है और भारत से तीन गुना छेतरफल है हम भारत के 110 करोड लोग जितने छेतरफल में रहते हैं कनाडा में 330 करोड लोग रह सकते हैं तो क्यों नहीं कनाडा की सरकार अपने सारे दरवाजे खोल कर भारत और भारत जैसे श्रविकों को क्यूं नहीं आमंत्रित करती है कनाडा के आगे चलें आस्ट्रेलिया की बात करें आस्ट्रेलिया का छेत्रफल भी भारत से धाई गुना जादा है और आस्ट्रेलिया की कुल आवादी मात्र दो करोड है और हमारी कुलावादी 110 करोड है माने जितनी छेतरफल में 110 करोड लोग रहते हैं उतने छेतरफल में आस्ट्रेलिया में 2500 करोड लोग रह सकते हैं तो आस्ट्रेलिया की सरकार अपने दरवाजे क्यों नहीं खोलती भारत के सबी शर्मिकों के लिए कि आप आओ हमारे यहां बस जाओ क्योंकि हमारे पास बहुत बड़ा छेतरफल है संसाधन भी बहुत है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की पूझी भारत में आ रही है तो भारत का अधरिक तुश्रम ऑस्ट्रेलिया जा रहा है लोबलाइजेशन हो रहा है और एक उधारण देता हूँ और स्ट्रेलिया के पस्दीन में एक देशन न्यूजीलिया उसका भी चेशन भारत से जाओ है और सवहा के दुखा के जो भी है वहां देने वादे दख़त एक करोड़ के असपास है एक सवह करोड़ है तो क्यों नहीं न्यूजीलेंड की सरकार ये कहती है कि आप आओ आपके लिए सारे दर्वाजे खुले है हमारे पास पूंजी जादा है आपके बाश्रम जादा है आप अपने शर्मिकों को न्यूजीलेंड भेज दो हम उनको खपा लेंगे क्योंकि हमारे पास बहुत सारे resources भी है और बहुत जमीन भी है और यह जो New Zealand है, Australia है, Canada है ऐसे दुनिया में 145 देश हैं जिनकी जनसंख्या एक करोड के आसपास है और यह 145 देश एक करोड के आसपास की जनसंख्या में रहते हैं और भारत और चीन जैसे जो देश, दो देश, जहांकि कुल जनसंख्या लगभग 2500 करोड के आसपास है वो इन से कम छेतरफल में रहते हैं तो चीन और भारत के पास श्रम बहुत है, एशिया के पास श्रम बहुत है तो एशिया के श्रमिकों के लिए योरोप और अमेरिका के दरवाजें खुलें तो हम उनकी पूजी के लिए अपना दरवाजा खुलें तब तो बात बनती है ग्लोबलाइजेशन उदारी करण, वैश्वी करण, जिसको हम इमानदारी से कहें लेकिन अभी क्या हो रहा है? अभी ऐसा नहीं हो रहा है अभी जो हो रहा है पिछले 12-15 वर्षों से वो ये कि भारत के श्रमिक और चीन के श्रमिक, बंगलादेश के श्रमिक या पाकिस्तान के श्रमिक, योरोप के देशों में घुस नहीं सकते इतने कठोर वीजा के कानून पिछले दस बारे वर्षों में बनाए गए है और ना सिर्फ कठोर कानून बनाए गए हैं बलकि बेईमानी भी शुरू की गई है बेईमानी क्या शुरू की गई है मैंने आप से कहा कि 50 लाख हिंदुस्तानी हर साल अमरीका के लिए वीजा एप्लिकेशन देते हैं उन वैसे 45 लाख को तो रिजेक्ट कर दिया जाता है लेकिन आप जानते हैं कि वीजा एप्लिकेशन करते समय फीस देनी पड़ती है और आसतन फीस अगर आप 500 डॉलर मान लें क्योंकि अलग-अलग के वीजा है और अलग-अलग तरह की फीस है तो हम सामन ने रूप से माने कि 500 डॉलर की फीस एक एप्लिकेशन के साथ हमको देनी है तो 50 लाख एप्लिकेशन में 500 डॉलर का मल्टिप्लिकेशन कर ले तो आप कल्पना करें कि हम 1000 लाखों करोड़ डॉलर वीजा एप्लिकेशन फीस के साथ दे रहे हैं तो जब वीजा हमारा रिजेक्ट किया जा रहा है तो एमान दारी के साथ हमारी फीस वापस होनी चाहिए लेकिन अमेरिका की कोई भी एमबैसी हमारी वीजा फीस को वापस नहीं करती है इसका मतलब ये है कि अमरीका की सभी एमबैसीयां पूरी बेईमानी के साथ इस देश को लूटने में लगी हुई ये मांदारी तो ये है कि अगर आप हमारा वीजा नहीं दे सकते तो फीस वापस कर दो और कह दो कि भई आप अमरीका जाने के लायक नहीं है लेकिन हमारी फीस भी नहीं देते पैसा भी रख लेते हैं अपमान करके हमको एमबेसी से निकाल भी दिया जाता है फिर भी हम वहाँ लाइन लगाके खड़े रहते हैं मैंने बहुत दुखत दरश्य मेरी आँखों से बार बार देखा है दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, मदरास में भारत के लोग गुलामों की तरह से अमरीका एमबेसी में वीजा के लिए लाइन लगाते हैं जिसे भेड़ भकरियां लाइन लगाती हैं और उनके साथ इतनी बत्तमीजी और इतने अफमान का विवहार किया जाता है कि वो सुसाइट कर लेना वहाँ ज़्यादा सम्मान जनक होता है हर छड़ अफमान करते हैं आपको इंटर्व्यू के लिए बुलाया जाएगा और बहुती बत्तमीजी के साथ आपसे सवाल किये जाएगा और सिर्फ इतना ही अफमान नहीं करते हैं आप गलती से वीजा पा गए और अमरीका के हवाई अड़े पर पहुँच गए तो आपके कपड़े उतार सकते हैं और पूरे के पूरे उतार सकते हैं और ये कोई साधरन आदमी के साथ होता हो तो हम चलो मान लेते हैं लेकिन ये हमारे रक्षा मंत्रियों के साथ होता है मुख्य मंत्रियों के साथ होता है अभी थोड़े दिन पहले आप जानते हैं कि इस भारत देश के मद्य प्रदेश के मुख्य मंत्री श्री बाबुलाल गौर अमरीका प्रवास पे गए और हवाई अड़े पर सारे कपड़े उतर वाई दी और श्री बाबुलाल गौर कहते हैं खुद कि मैं सिर्फ अंडर्वियर पहने हुए था वाकि सब उतारना पड़ाई इसी तरह से हमारे देश के एक बहुत बड़े समाजवादी नेता जॉर्ज फर्नांडी जब भारत के रक्षा मंतरी की हैसियत से अमेरिका गए तो उनके सारे कपड़े उतार दिये सिर्फ अंडर्वियर पहने रह गए तो भारत के रक्षा मंतरी का भारत के मुख्य मंतरी का किसी भी हवाई अड़े पर कपड़े का उतार दिया जाना ये इस बात को बताता है कि उनकी जो मान सिकता है हमारे प्रती गुलामी वाली वो अभी गई नहीं है वो हम वो अभी भी गुलाम मानते हैं तो फिर ग्लोबलाइजेशन कैसे हो सकता है जो भी कुछ हो रहा है वो अमेरिकनाइजेशन ही हो रहा है वहां से तो सब कुछ यहां आए वहां की कंपनिया यहां आए वहां की सेवा करने वाली संस्था यहां आए वहां की विशेशल भी यहां आए डॉक्टर्स आए, चार्टिड अकाउंटेंट्स आए, इंजिनियर्स आए, वहां के एड्वोकेट्स भारत में आए, सब कुछ वहां का यहां आए, वहां की दाल आए, चावल आए, चना आए, मटर आए, वहां की सबजियां आए, सब कुछ, यहां से कुछ ना जाए वहां और globalization और liberalization के सही शब्दों को अगर अर्थ करना सीखें, उदारी करण और वैश्वी करण की सही पईभाशा करना सीखें, तो हमारे यहाँ संस्कृती में बहुत विस्तार पूर्वक कहा गया वसुदैव कुटुम्बकम। मतलब पूरी दुनिया आपके लिए परिवार जैसी है, माने दुनिया के साथ आप परिवार जैसा व्यवहार करें, तो परिवार में जिस तरह का व्यवहार होता है, वैसा आप दुनिया के साथ करें, यह भारतियाता और भारतिये परंपरा या भारतिये मानमिता में हैं, ले पुरिका सरकार की कोई गर्ज नहीं है आपको बुलाने की तो ये तो एक तरफा मामला है ये तो दो तरफा है नहीं तो एक तरफा मामले में तो ना तो liberalization होता है उधारी करण होता है ना तो वेश्वी करण होता है उसमें जो होता है वो करण वो होता है जिस देश से सब तो वहां से reject हो जाता है और वो आरोप ये लगाते हैं कि आपने इसमें बहुत यूरिया, बहुत डीएपी, बहुत सुपर फॉस्पेट मिला दिया, बहुत सारा pesticide मिला दिया, अब ये जहर हो गया है, तो भारत का तो हम ये नहीं ले सकते हैं, लेकिन वहां का कोई भी जहर यहां बिख सकता है, पेपसी कोला बिख सकता है, कोका कोला बिख सकता है, पीजा बिख सकता है, बर्गर बिख सकता है, होट डॉग, कोल डॉग बिख सकता है, हमारे देश की कई वैज्ञानिक संस्थाओं ने पेपसी कोक को जहर गोशित किया है, फिर भी बिख सकता है, तो ये सारा मामला जो है ना तो वैश्वी करण का है ना उधारी करण का है ये सारा अमरीकी करण का है और इस अमरीकी करण को हमारे देश के वरतमान प्रधान मंत्री ने और हमारे देश के वरतमान वित्य मंत्री ने दोनों ने अलग-अलग समय पर बिलकुल ठपा लगाके सिद् प्रद्वरतमान प्रधान मंत्री, डॉक्टर मन्माहन सींग, आठ जुलाई 2005 को लंडन गए। लंडन में एक बड़ी विश्विध्याले है, उसको आक्सवोड कहते हैं। हमारे प्रद्वरतमान प्रधानमत्री आक्सफोर्ड में पढ़े हैं ऐसा वो बड़े गर्व से कहते हैं ठीक है अब वो जो आक्सफोर्ड ने उनको एक डॉक्टरेट का डिगरी दिया एक तो वो पहले ले चुके हैं पीएजडी करते हुए अभी एक दूसरा डॉक्टरेट उनको दिया ओक्सफोर्ड वे शुरिद्या लेने सम्मान के रूप में तो उस दिगरी को लेने के लिए वो गए और वहां जो कारिकरम था ओक्सफोर्ड इनुवर्सिटी में उसमें उनके साथ मंचपर बृतेन की महरानी भी थी बृतेन के प्रधान मंत्री भी थे टॉनी ब्रिटेन की सरकार के कुछ महत्वपून अधिकारी भी थे महरानी का जैसा आप जानते हैं ब्रिटेन में आज भी राजा के जैसा ही रुतवा है उनका जो कुरसी होता है वो सबसे उंचा बनाया जाता है बाकी सबका कुरसी उससे नीचा रहता है तो मन्महौंजिंग और ब्रिटेन में तो इसको डाइरेक्ट टेली कास्ट किया लेकिन थोड़े दिन के बाद हिंदुस्तान में भी हमें वो देखने को मिल गया दो तीन दिन के बाद उन्होंने यहां भी दिखा दिया वो भाशन में ने देखा तो मैं तो दंग रह गया मन्महौंजिं ने अपने 44 मिनट के पूरे भाशन में जो कुछ कहा वो किसी भी स्वाविमानी भारतिये के लिए शरम से डूब मरने जैसा है उन्होंने कहा कि हम भारतवासियों से तो बहुत बड़ी गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया अपने देश में से ये उनका Oxford University में भारत के प्रधान मंत्री के रूप में वक्तब्द है कि हमसे तो बहुत बड़ी गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया तो क्यों हो गई ये गलती तो वो कह रहे हैं कि अंग्रेजों की सब्विता ने तो हमको बहुत कुछ सिखाया है अंग्रेजों की संस्कृती से तो हमको बहुत कुछ सीखने को मिला है अंग्रेजी सिक्षा से तो हमें बहुत कुछ लाब हुआ है अंग्रेजी विज्यान और तकनी की ने तो हमें बहुत उचा उठाया है हम तो भारत वासी अंग्रेजों के आने के पहले अंदकार यूग में रहते थे अंग्रेजों ने हमको प्रकाश में लाया तो इसलिए अंग्रेजों की सब्विता, उनकी संस्कृति, उनकी परंपरा, उनकी भाशा, उनका रहन सहन और उसके भी आगे जाकर उन्होंने कहा कि अंग्रेजों की नियाय व्यवस्था नहोती तो हमको तो मालूम नहीं था नियाय कैसा होता है जो अंग्रेजों की अंग्रेजी नहीं होती तो हम तो दुमिया के ग्यान से बिलकुल वंचित थे हमको तो ग्यान भी नहीं होता इतनी बात हैं 44 मिनट में वो बोल गए उनका जो पहला ही वाक्य है अगर हम उसको ठीक से समझे की कोशिश करें कि हमसे तो गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया इसका सीधा सा मतलब ये है कि अंग्रेजों को भगाने वाले जितने भी भारतिये थे वो सब मनमोहन सींग की नजर में गलत है अर्थात महात्मा गांदी गलत है वगत सिंग गलत है उधम सिंग गलत है चंदरशेकर आजाद गलत है तात्या टोपे गलत है जहांसी किरानी गलत है कि तूर्चनम्मा गलत है भारत में 6,40,000 करांतिकारी थे जिनोंने अंग्रेजों को भगाने के लिए अपना बलिदान किया उन सब का अपमान मनमहन सिंग ने एक वाक्य में कर दिया कि हमसे तो गलती हो गई जो हमने अंग्रेजों को भगा दिया नहीं भगाते तो शायद और अच्छा होता भारत जो आज का भारत है ये और अच्छा होता और अच्छा होता माने मनमहन सिंग की नजरों में भारत और 1947 से 2005 तक अंग्रेजों का ही गुलाम रहता हमारी नजरों में गुलाम रहता मनमहन सिंग की नजरों में विकास करता हुआ एक देश होता क्योंकि विकास करना तो हमने अंग्रेजों से इसी का ये मनमहन सिंग की पक्की माननिता है ये उसको वो एतिहासिक संदर्व में तो नहीं लेकिन अर्थ शास्तर के रूप में वो सिद्ध करते हैं अपने सभी व्याख्यानों में लिखते भी हैं, बोलते भी हैं, करते भी हैं अभी भारत में शायद मनमहन सिंग से ज़्यादा अंग्रेजियत वाला दूसरा कोई व्यक्ति मिलेगा जिसको आप टौर्च लेके ढूड़ो, जो इतना पक्का अंग्रेज होगा अंग्रेज भी सोचेंगे तो अपने पर शरम करेंगे, कि हमसे ज़्यादा पक्का अंग्रेज तो ये है जो भारत का प्रधान मंत्री रहते हुए ये सब करता है अज़ा चवालीस मिनट का भाशन बोल देने के बाद जब उनको डिगरी दी गई तो उसके एक कदम आगे जाकर उन्होंने क्या किया मैंने आपको कहा ना कि विक्टोरिया जो उनकी रानी है वो बैठी हुई थी, उसका मंच थोड़ा उचा था तो मनमहन सिंग उसके पास गए, लिट्रली घुटनों के बल उसके सामने बैठे और वो कावज हाथ में लिए हुए जैसे हम किसी भगवान के सामने घुटने में बैठकर वो जो प्रणाम करते हैं ना मनमहन सिंग ने ठीक उसी अदामे स्टाइल में विक्टोरिया को प्रणाम किया घुटनों में बैठकर आगे जुखकर इतनी गुलामी अभी तक भारत में है प्रणानमंत्री इस तरके नेता में अगले दिन लंदन के बहुत सारी अखवारों में बहुत कुछ छपा और एक अखवार में तो सीमा तोड़ कर लिखा कि अभी हमें सोचना पड़ेगा कि भारत आजाद हो गया है हमारी गुलामी से एक अखवार में लिखा कि अगर मनमोहन सिंग एक व्यक्ती के रूप में इंग्लेंड आएं लंदन आएं और उनको कोई डॉक्टरेट दी जाए और उसको स्वीकार करें और रानी के चरणों में बैठकर प्रणाम करें तो वो सामन ने है, सामन निव्यक्ती के रूप में लेकिन भारत के पुरधानमंत्री के रूप में अगर वो आए हैं और इस तरह का व्यवार करते हैं तो हमें ये सोचना पड़ेगा कि भारत स्वतंत्र हो गया है। ये जो मानसिक्ता है, ये मनमोहनसिंग तो मैंने एक निमित रूप में नाम लिया है। आपको समझ में आ जाए जल्दी क्योंकि ये ततकाल की घटना है। लेकिन ये घटना सिर्फ एक मनमोहनसिंग के साथ नहीं है, ये भारत के उन सभी नेताओं के साथ है, जो पश्चिम को विशेश रूप से यूरोप को अपना दिशा दिरदर्शक मानते हैं, निरदर्शक मानते हैं, और मानते हैं कि जो कुछ अच्छा होगा, वो पश्चिम स ही होगा, यूरोप से ही होगा, अमेरिका से ही होगा, इस तरह की बात जो मनमोहन सिंग ने अभी की है, ये कोई असामाद नहीं है भारत में, क्योंकि बिछले आजादी के लगबक 60 वर्शों में, कई प्रधान मंतरियों के मुँ से हमने इस तरह की बातें सुनी हैं, हमारे हैं, यूरोप के जैसा, और इसको उन्होंने 1953 में सुईकार किया है, उनकी एक चित्थी है, जो कनाड़ा के प्रधान मंतरी को उन्होंने लिखी है, और उस पर उन्होंने इस पश्टता से कहा है, कि मेरे और महात्मा गांदी के बहुत बड़े वैचारिक मतवेद हैं, भार के प्रधान मंतरी को कह रहे हैं, और इतना ही नहीं, आगे पत्र में तो वो वहां तक कह गए हैं, कि मुझे ऐसा लगता है कि महात्मा गांदी का धिमाग खराब हो गया, ये शब्द हैं, जो पंडित नहरू ने लिखे हैं, गांदी जी के प्रतिन, और पत्र की अंतिम वाक कि तो उनकी इतनी खराब है, वो कहते हैं कि ये खूसट बुढधा, जो शब्द इस्तेमाल किया है, ये खूसट बुढधा, जितनी जल्दी चला गया, हमारे लिए उतना अच्छा, बने नहरू जी को इस बात का कोई गम नहीं है, कि गांदी जी जल्दी चले गए, उनीसो पत्र उनीस सो त्रेपन में 22 जुलाई की तारीख है, कराड़ा के प्रधान मंत्री ने गलती से कहें या जान बूच कर कहें, उस पत्र को अपनी ऑटो बाइग्राफी में अभी छाप दिया है, और वो थोड़े दिन में भारत में किताब बनके आएगा, तो उस पे बबाल ह होने वाला है, और जवाब देना पड़ेगा, तो नहरु जी खुद मानते हैं कि मेरे गांदी जी से मत्वेद हैं विकास के सवाल पर, और बाद में नहरु जी का जो भारत की संसद में अलग-अलग समय पर दिये गई वक्तवे हैं, जैसे उन्होंने एक बार बहुत लंबा भाशन दिया है भारत की संसद में, गाय के बद को रोकने के प्रशन पर, गोवद रोकने के प्रशन पर, तब लंबे भाशन में उन्होंने कहा है, कि आजादी के पूर्व मैंने कहा था कि गाय हत्या बंद होनी चाहिए, लेकिन जरूरी नहीं है कि आजादी के बाद वो हो होने दें अगर ये पास हुआ तो मुझे इस्तीफा देना पड़ेगा तो उन से जब बात की जा रही है कि आपको क्या तकलीफ है भारत की गाए की रक्षा हो इसमें आप क्यों परिशान है तो नहरू जी कहते हैं कि ये विश्यू के लोग हसेंगे हमारे उपर दुनिया कि माने यूरोप हसेगा हमारे उपर कि हम गाए बचाने में लगे हूँ क्योंकि यूरोप में तो गाए को काट के ही खाया जाता है दूद के लिए गाए को यूरोप में पाला नहीं जाता है ये ठीक है कि वो दूद दे देती है तो वो बाई प्रोड़क्ट है लेकिन इसलिए की है कि ये मनमोहन सिंग महोदे ने जो कुछ बोल दिया है वो कोई आश्यरी की बात नहीं है क्योंकि भारत में पिछले 60 साल से ये बोला जा रहा है। अगर नहरूजी ये बोल सकते हैं तो मनमोहन सिंग के बोलने में क्या तकलीफ है। और आप कहेंगे जी ये नहरूजी और मनमोहन सिंग तक सीमित है तो ये ऐसा नहीं है भारत में पिछले 60 वर्षों में जो प्रधान मंत्री हुए हैं उन मेंसे 2-3 को छोड़ कर लगभग सभी इसी विचार के हैं मानसिक तके हैं। और प्रधान मंत्री से भी जादा पिछले 60 वर्षों में भारत की योजना बनाने वाले जो बड़े अर्थशास्त्री हुए हैं या योजना आयोग के अध्यक्ष उपाध्यक्ष रहे हैं वो तो इससे भी जादा बड़ी मानसिकता वाले हैं। जैसे वर्टमान में योजना आयोग के अध्यक्ष तो हमेशा रुरान मंत्री होते हैं लेकिन मुख्य काम उपाध्यक्ष करता है। 1996 में जब लंदन थे 24 अक्टूबर को तो इन्होंने अंग्लेंड की बहुत सारी कंपणियों के अधिकारियों के सामने कहा था वो रिकॉर्ड पर है कि हमने 400 साल पहले अंग्रेजों को बुलाया और इस्ट इंडिया कंपणी के लिए दरवाजा खोला तो अब फिर से हम दर भारत को लेके जाए हम प्लेट में रखे बहट करते आपको तो इस तरह की जो मानसिकता है इसमें व्यक्ती महत्तुका नहीं है विचार महत्तु का है वो मनमोहन सिंग ये कहते है, चिरंबरम ये कहते है, मॉन्टेक सिंग एलुवालिया ये कहे, या कभी पंडि जवारलाल नहरू ये कहे, या कभी कोई XYZ और कहे, व्यक्ति का महत तो इसमें नहीं है, विचार क्या है वो समझने की है, और विचार बहुत ताकत के साथ भारत के स 12-15 वर्षों से ये विशह बहुत तेजी से घूमता रहा है, कि अगर हमारी सत्या व्यवस्था और प्रतिष्ठान के मन में ये पक्का बैठ गया है, कि भारत को यूरोप और अमरीका जैसा ही होना है, तो समझ लें कि यूरोप और अमरीका क्या है, क्योंकि आप जब किसी क जैसा होना चाहते हैं, और बिना समझ के होएंगे, तो शायद इसमें कष्ट जादा आएगा, समझ के साथ होएंगे, तो शायद बहतर हो जाएगा, तो मैंने सोचना शुरू किया, कि जिस यूरोप और अमरीका जैसा होना नहरूजी चाहते रहे हैं, आज के मनमोर्म सिंग चाहते हैं, मौन्टेक सिंग, एलुवालिया चाहते हैं, या ऐसे और भी बहुत सारे राजनेता होंगे, जो भारत की संसद में अलग-अलग समय पर बोलते रहे हैं, अनेक-अनेक दूसरी पार्टियों में हैं, बीजेपी में ऐसे कई नेता हैं, जो भारत को अंग्रेज औ और यूरोप जैसा ही देखना चाहते हैं, अपने तरीके से, कॉंग्रेस में ऐसे बहुत हैं, और अब जनतादल में भी ऐसे बहुत हैं, समाजवादी पार्टी में भी बहुत हैं, और अब तो कम्यूनिस्टों के बीच में भी एक ही लौबी है, वो ये कहती है कि भारत को ह होना तो यूरोप और अमेरिका की ही तरह से है लेकिन माक्सवाद के रास्ते पर, सामेवाद के रास्ते पर, होना तो आपको वैसा ही है लेकिन माक्सवाद से होकर सामेवाद से होकर आप वहां तक जाईए और दूसरी जो लॉबी है वो ये कहती है कि कैपिटलिजम के रास्त ये अलग-अलग है, तो ऐसी परिस्थति में मेरे मन में एक विचार आया, कि ये गांदी जी क्या कहते हैं, यूरोप और अमेरिका के बारे में, जिसको नहरूजी खूसद बुढ़ड़ा कहते हैं, गांदी जी के मन में क्या है? तो गांदी जी की लिखी हुई सबसे पहली एक किताब मैंने पढ़ी जो उन्होंने 1909 में लिखी थी हिंद स्वराज बहुत पतली सी पुस्तक है और मेरी विनम्र प्रार्थना है आप सब पढ़ें तो बहुत अच्छा है तो उनके बारे में बहुत सारी जो गलत फैमिया समाज में हैं वो दूर हो जाएशा है उस पुस्तक में गांदी जी लिख रहे हैं कि ये यूरोप और अमेरिका की जो सब्विता है ये तो बिलकुल शैतानी सब्विता है शैतान शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया है और गांदी जी के सामने बहुत बार उस पुस्तक को रखकर पंडित नहरु ने और भारत के कई निताओं ने आपत्ती उठाई है कि आपने इतना कड़ा शब्द क्यों लिखा है कि ये शैतानी सब्विता है तो गांदी जी कहते हैं कि मैंने ये बहुत समझ भूज कर लिखा है भावनात्मक आवेश में आकर नहीं लिखा है मैंने इस यूरोप और अमेरिका की सब्विता को समझने में अपने जीवन के उस दिन से जिस दिन से मैं लंदन आया गांदी जी जब लंदन गए हैं पढ़ाई करने के लिए और वापस आये हैं तो वो कह रहे हैं कि इस पूरे समय को मैंने इस सब्विता को समझने में ही लगाया है और मेरी जो समझ बनी है इस सब्विता के बारे में वो ऐसी ही है कि ये शैतानी सब्विता है भारत में कभी किसी पुराने काल में कोई राक्षसी सब्धिता होती होगी ये उससे भी नीचे गिरी हुई है इतने कड़े शब्दों में वो कह रहे हैं इससे भी जादा कड़े शब्दों में गांदीजी ने एक और टिपणी की है जो दर्ज है जिसको उन्होंने आज तक वापस नहीं लिया अपने मरने के पहले तक वो टिपणी ये है वो ये कह रहे हैं कि ये जो पार्लमेंट प्री डेमोक्रेसी है संसदिय लोकतंत्र जो हमने इंग्लेंड से उधार ले लिया है या इंग्लेंड ने जबरजस्ती हमारे ऊपर ठोप दिया है ये तो किसी वैश्यावरती से भी नीचे गिरा हुआ है गांदीजी कहते हैं कि वैश्यावरती करना संसदिय लोकतंत्र में जाने से बहतर है इतने कड़े शब्द हैं उनके और भारत की संसद उस समय बन रही है जब गांदीजी आए है 1914 में भारत आए है तो संसद का ये निर्मार कारे चल रहा है जो बरतमान में आपको दिखाई देता और 1925 में ये संसद बन कर पूरी हुई है और इसमें से बैठके होना शुरू हुई है तो गांदीजी कहते हैं कि ये तो हमने एक बाज को खड़ा कर दिया है जिसमें फर्टिलिटी नहीं है तो गांदीजी को कोई पूच रहा है कि आप ऐसा क्यों बोल रहे तो उन्हें कहा कि इस संसद में से जिसको हमने खड़ा कर दिया है डाचा भारत के लिए कुछ भी शुब निकलेगा नहीं इसमें से जो निकलेगा वो अशुब ही होगा और ये बात गांदी जी जो 1914 पंदरे में कहे गए है सन 2005 में सिद्ध हो गई है अब इसमें सिद्ध होने के लिए और बहुत प्रतिक्षा करने की जरूरत नहीं है कि इसमें से कुछ निकलेगा नहीं प्रोस्टिट्यूशन बोल दिया संसुदिय लोग तंत्र को और European American Civilization को बोल दिया कि ये शैतानी सब्धिता है शैतान की सब्धिता, राक्षसों की सब्धिता भी इससे कुछ अच्छी हो सकती है ये उससे भी गिरी हुई है गांदी जी की यही एक पुस्तर पढ़कर मेरे मन में तीवर जिग्यासा पैदा हुई कि गांदी जी ने जिस European सब्धिता के बारे में ये शब्ध इस्तेमाल किया और जिसको उन्होंने समझ लिया 14-15 साल में इसको हम भी समझें तो पहले मैं ढूंडता रहा कि गांदी जी ने European सब्धिता के बारे में कहां कहां क्या क्या लिखा है लेकिन गांदी जी ने अपने पत्र में लिखा है मीरा बेन जो गांदी जी की एक सहयोगी थी मैडलीन स्लेड उनका मूल नाम था आईरिश लेडी थी गांदी जी के साथ आकर उन्होंने बहुत दिन काम किया तो उनको बहुत सारे पत्र उन्होंने लिखे हैं तो उसमें एक पत्र है जिसमें वो कहते हैं कि देखो मुझे कभी समय मिला फुरसत हुई तो विस्तार के साथ मैं पश्चनी सब्विता के बारे में लिखूँगा तुमको कोई आपत्ती तो नहीं होगी तो मीरा बहन कह रही है कि बापू उस सब्विता से परिशान होकर तो मैं आपके पास आई हूँ मुझे क्या आपत्ती होगी मुझे तो खुशी होगी कि भारत के लोग उसको खुल कर देख और समझ लेगे जो अंधे होकर उसके पीछे भाग रहे हैं जिसको छोड़कर मैं आपके पास आई हूँ लेकिन ये पत्र पत्र ही रहे गया गांदी जी को शायद समय नहीं मिला फुरसत नहीं मिली और वो लिख नहीं पाए येरोपी और परवपश्यमी सब्विता के बारे में जादा वो कुछ कह नहीं पाए सिर्फ संकेत भर कुछ उन्होंने कर दिये बाद में मैंने ढूंडना शुरू किया कि गांदी जी के जो समकालीन है दोखो किसी ने कुछ लिखा हो येरोपी और सब्विता के बारे में तो गांदी जी के जो समकालीन है और कुछ अच्छे लेखक इस देश में माने जाते हैं उन में से दो-तीन ने कोशिश किया लेकिन वो भी भरपूर तरीके से नहीं लिखा संकेत मात्र है जैसे एक जैनेंद्र कुमार जैन बड़े हिंदी के लेखक हुए गांदी जी से बहुत प्रभावित थे पश्चिमी सब्विता के बारे में उन्होंने कुछ लिखा है अभी थोड़े तिन पहले हिंदी के एक बड़े लेखक का स्वरगवास हुआ उन्होंने थोड़ी कोशिश की है और पश्चिमी सब्विता को गांदी जी की दृष्टी से देखने की लिखने की लेकिन श्री निर्मल वर्मा ने पश्चिमी सब्विता के बारे में दो तीन फुट कर लेख के हैं कोई बड़ा कुस तख नहीं लिख पाए ऐसे हमारे देश में कुछ और भी हिंदी के लेखक हुए कुछ कंणर के हैं, तमिल तेलगु में हैं तेलगु के एक बड़े लेखक हैं, साश्त्री, वासदेव शास्त्री करके जो नाराइन ये पीवी नरसिमा राओ मंत्री मंदल में कुछ समय तक उनके सलाकार में थे वो भी कुछ लिख कर गए हैं, लेकिन वैसा नहीं, जैसा गांगी जी चाहते हैं मैंने बहुत ढूंडा भारत में, ज्यादा कुछ नहीं मिला तो मैंने फिर सोचा कि अब कहां से ले तो मेरे मन में आया कि जिनोंने ये पश्चन की सब्विता बनाई है उनी से क्यों न ले, डायरेक्ट उनी से ले भारत का कोई लेखक कुछ लिखता है उसके बारे में उससे अच्छा ये है कि पश्चन के लेखकों ने अपनी सब्विता के बारे में जो लिखा है उसी को इकठा करें आप जानते हैं कि ये पूरी की पूरी पश्चनी सब्विता या येरोपियन सब्विता या अमरी की सब्विता जो भी नाम ले इसका सबसे बड़ा अथोरिटी अगर कोई माना जाता है पूरी दुनिया में वो है प्लैटो प्लैटो के बारे में दुनिया के सभी दार्शनिक एक वाक्य कहते हैं और वो बहुत महत्तुका है वो वाक्य है The whole of the European civilization is a footnote of plateau The whole of the European civilization is a footnote of plateau माने पूरी की पूरी European सभीता पश्यमी सभीता प्लैटो के footnote के जैसी है footnote आप समस्ते हैं किताब के नीचे जो कुछ आपने लिख दिया है इसका माहिने ये है कि प्लैटो European civilization का सबसे बड़ा अथोरिटी है मैंने प्लैटो को पढ़ना शुरू किया और प्लैटो की जितनी भी पुस्तकें उपलब्द हैं बाजार में हिंदी में हो या अंग्रेजी में या किसी अन्य भाषा में मैंने कोशिश की है कि उसको मैं जानू तो ज्यादा दर अंग्रेजी में उपलब्द है मैंने वो सब पढ़ डानी और प्लेटो की जो सबसे महान पुष्टक मानी जाती है रिपब्लिक जिसके बारे में सारी दुनिया उसकी चर्चा करती है उसको मैंने 8-10 बार पढ़ डाला रिपब्लिक प्लेटो खुद कहता है कि ये जो रिपब्लिक है वो मेरी सबसे अच्छी क्रती है प्लेटो ने बहुत कुछ लिखा लेकिन रिपब्लिक के बारे में वो खुद कहता है कि ये मेरी सबसे अच्छी क्रती है सॉक्रटीज सुकरात जो बहुत कुछ लिग गए अपनी civilization के बारे में उनका मैंने कुछ इकठा किया देकारते, बहुत बड़े दार्शनिक हैं यूरोप के उनका बहुत कुछ इकठा किया लेविनिद्स, बहुत बड़े philosopher माने जाते हैं उनका इकठा किया रूसो, जो modern philosophers में जिसकी सबसे बड़ी उचाई है पूरे यूरोप में रूसो, उनका लिखा हुआ सब इकठा किया और यूरोप की अलग-अलग विश्विद्यालेओं में अलग-अलग समय पर उनकी सब भिता के बारे में जो researches हुए हैं, उनके papers भी इकठे किया सबसे ज़्यादा research हुई है European civilization पर, तो French में हुई है France की जो university है Lyon में जो सबसे बड़ी विश्विद्यालेओं Paris University जो इसको कहते हैं उसमें सबसे ज़्यादा काम हुआ है European civilization पर वहां से कुछ papers इकठे किये उसके बाद थोड़ा बहुत London में हुआ है Oxford में काम हुआ है वहां से इकठे किये और America में जो सबसे बड़ी university मानी जाती है Harvard वहां से कुछ papers इकठे किये और इतने सारे papers इकठा करके पिछले कई वर्षों से लगातार में पढ़ता रहा सबसता रहा notes लेता रहा और कुछ लिखता रहा उन सब को समझ कर और देखकर जो पता चला तो बात बिलकुल सही है जो गांदी जी बोल गए कि ये शैतानी सब्विता है गांदी जी जो बोल गए है शायद वो कुछ कम बोल गए है इतना सब पढ़ने के बाद मुझे लगता है कि ये उससे भी जादा आगे गिरी हुई सब्विता है इस सब्विता के कुछ बिंदू मैं आपके सामने अभी लाना चाहता हूँ जिस European और American civilization की तरफ हम अंधे होकर दौर रहे हैं हमसे मतलब हमारी राज वेवस्था हमारी जो political economy है वो अंधा होकर जो दौर रही है और हमारे देश के जो राज चलाने वाले लोग है उसको मैं समझना चाहता हूँ कि इसमें बुराई क्या है और कुछ अच्छाई है तो वो भी दिखाई दे तो उस द्रश्टी से मैंने थोड़ा तटस्थ होकर उनके यहां से कुछ इकठा किया है मेरे अपने 15 साल का जो अभ्यास करम है इस मिशे का वो ये बताता है कि किसी भी सभ्यता को अगर देखना हो ठीक से समझना हो तो उसकी private life आपको पता होना बहुत आवश्चक है क्योंकि जो civilization होती है वो private life से शुरू होती है निजी जीवन जो होता है आपका वो आपकी civilization को पूरी तरह से बताता है जो सारजनिक जीवन है वो civilization को कई बार नहीं बताता है क्यों? क्योंकि सारजनिक जीवन में आप कई बार पाखंड कर रहे होते हैं ढोंग कर रहे होते हैं आप जो नहीं होते हैं उसको दिखाने की कोशुश कर रहे होते हैं तो सार्जनिक जीवन तो बहुत विवादास्पद हो जाता है निजी जीवन में विवाद नहीं होता क्योंकि वहाँ जो है वो है घर के अंदर आप जैसे है वो आपका private life बता देता है कि आपकी civilization कैसी है तो European परिवार की या European समाज की और European समाज में मैं जबी भी कहुँगा तो अमरी का शामिल है तो European समाज की निजी जिन्दगी को जानने की पिछले कुछ साल में कोशिश करता रहा उसमें से जो तथे निकल कर आये हैं वो बहुत ऐसे हैं जो जगजोर देते हैं कई बार सुईकार नहीं होते हैं कई बार डाइजेस्ट नहीं होते हैं मुझको ये सारे तथे डाइजेस्ट होने में बहुत साल लग दे हैं और मैं मेरे गुरू जिनका नाम है शरी धरमपाल जिनों ने मुझे इस काम में बहुत बड़ी मदद की उनके साथ इस विशेंपर घंटों घंटों बहस करता रहा हूं पिछले 1997 से आज तक तो वो ये कहते हैं कि तुमको क्या तकलीफ होती है ये सब्ट को सुईकार करने में जैसा वो है मैंने का मुझे जो बताया गया है यूरोप के बारे में और अमेरिका के बारे में वो इन तथ्यों से बिलकुल उल्टा है तो उनका कि सोच लो जो तुम्हे बताया गया है वो गलत है और जो अभी तुम देख रहे हो वो ही सच है तो मैं उनसे हमेशा ये पूछता रहा कि जिन लोगों ने मुझे ये बताया कि यूरोप ऐसा है अमरीका ऐसा है उन लोगों ने शायद इनको जान बूच कर छुपा के रखा हमसे तो उनका इसलिए कि उनको तुम्हे गुलाम बना के रखना था तो अंग्रेजों ने अपने बारे में योग बताया वो थोड़ा अच्छा ही होगा खराब क्यों बताएंगे खराब तो तुमको खोजना पड़ेगा अगर उनका पूरा सत्य देखना है तो तो वो जो कुछ दिखाई देता है वो गांदी जी के कहीं से बिलकुल मेल खाता है अभी मैं योरोपियन सब्विता के बारे में आगे बढ़ू उससे पहले एक सब्ति उनका आपके सामने उदगाटित करूँ वो आप सब जानते हैं लेकिन ध्यान में लाने के लिए योरोप जो है वो एक खास तरह के बातावरण में रहने वाला इलाका है खास तरह का बातावरण माने जहां ठंड बहुत होती है तापमान बहुत बार माइनस 20 डिगरी सेंटीग्रेट से भी नीचे चला जाता है कई बार माइनस 40 डिगरी सेंटीग्रेट हो जाता है जुनिया में माना जाता है कि 60 डिगरी तापमान जो है न सबसे नियुनतम है लेकिन वो माइनस 20 उससे भी नीचे है माइनस 40 और ज्यादा नीचे है तो कई बार माइनस 20 माइनस 40 डिग्री सेंटिग्रेट टेंपरेचर हो जाए और वो दो दो तीन तीन महिने तक लगाता रहे तो आप कलपना करिए कि कैसा इलाका होगा भयंकर ठंड वाला बरफ वाला इलाका है यूरोप में 23 देश तो ऐसे हैं जहां साल में 9 महिने सूरी का प्रकाश जमीन पर नहीं आता 23 देशों में तो सूरी का प्रकाश 9 महिने तक जमीन पर नहीं आता परिणाम क्या होगा जिन देशों में 9 महिने तक सूरी का प्रकाश जमीन पर नहीं आएगा वहां की जमीन में घास का तिनका कैसे उगेगा क्योंकि पूरा का पूरा जो साइंस है बोटैनिकल और प्लांट वेराइटीज का जो साइंस है वो तो ये कहता है कि बिना सूरी के प्रकाश के जमीन से अंकुरन नहीं होता बीज आप कितना भी डालो लेकिन उसमें अंकुरन होने के लिए जो गर्मी चाहिए वो गर्मी सूरी ही देता है तो बीज तो आपने डाल दिया लेकिन अंकुरन की ताकत तो सूरी के प्रकाश में है नौ महिने तक सूरी का प्रकाश जिस छेतर में नहीं आएगा वहाँ 9 महिने तक तो जमीन में से कुछ नहीं होगेगा तो यूरोप के 23 देशों में साल में 9 महिने जमीन में से कुछ उत्पादन नहीं होता और 6 महिने तक तो बर्फ ही बर्फ रहती है और बर्फ भी इतनी होती है कि उसको काट कर हटाना उनके जिन्दगी का सबसे बड़ा काम है आज आप कनाडा चले जाईए इस समय आस्ट्रेलिया चले जाईए न्यूजिलेंड चले जाईए फ्रांस में चले जाईए तो वहां की सरकारों की बहुत सारी संस्थाएं और प्रसाशन बरफ हटाने के काम में ही राद दिल लगा रहता है ताकि सबक को चलने लायक बनाया जा सके और यूरोप में ज़्यादा तर घर जो होते हैं वहां दरवाजे दो तरह के हैं एक तो आपका फ्रंट डोर है और एक च्छत के ऊपर से है कई बार बरफ इतनी होती है कि सामने का दरवाजा बंद होता है सड़क वाला तो च्छत के ऊपर के दरवाजे से जाना पड़ता है ऐसा इलाका है तो उससे मैं एकी बात आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ बहुत धंडी वाला इलाका है बहुत सर्दी वाला इलाका है धंड सबसे ज़्यादा होती है गर्मी क्या होती है ये यूरोप के लोगों को अंदाजा नहीं है कभी तापमान गर्मियों में 30 डिगरी के ऊपर चला जाए तो हाई तोबा हो जाती है तो ऐसा एक छेत्र है विशेश छेत्र है ये अच्छा है खराब है मैं नहीं कह रहा हूँ मैं सिर्फ एक बात कह रहा हूँ कि वो एक विशेश छेत्र है जो बहुत ठंडी में रहता है तो एक कल्पना मेरे मन में आती है जो सच दिखाई देती है लगातार लोग अगर ऐसे इलाके में रहते हैं तो शायद वो भी बर्फ जैसे ही ठंडे होते हो सालों साल, सालों साल, सालों साल अगर आपको रहना पड़े पीडी दर पीडी, पीडी दर पीडी, पीडी दर पीडी कोई दस-बिस साल का कहानी नहीं है, दो हजार, ठाई हजार, तीन हजार साल का कहानी हर पीड़ी को ऐसे ही पातावरण में अगर रहना पड़े तो शायद लोग भी वैसे होते हों बरफ जैसे ठंडा होने का मतलब है मान सिक्ता के इस तरपर माने भावनात मक्कम होना रागात मक्कम होना सहरदयात मक्कम होना क्योंकि ये तो सब गरम देशों की निशानिया है और बहुत बार मैं मेरे मन में एक प्रशन उठाता रहता हूँ कि ये यूरोप का पूरा इलाका है एक भी किसी सभिता को जनम नहीं दे पाया अपने के बाद और एक भी धर्म को नहीं दे पाया अपने के बाद उनका अपना धर्म जिसको आज वो मानते हैं वो भी एशिया से गया है जिसको Christianity कहा जाता है वो यूरोप में नहीं है आप जानते हैं इस्राइल है इस्राइल एशिया में है और इस्राइल उतना ही गरम इस्थान है जितने हम लोग है हमारे यहां जिस तरह का वातावरण है लगब उसी तरह का वहाँ है अरब देशों में जिस तरह का वातावरण है लगब इसराईल में वैसा ही है तो सामनी रूप से एशिया को गरम माना जाता है तो यह गरम इस्थान मेंसे ही ईसाईयत निकली है इसी गरम इस्थान में से इसलाम निकला है और इसी गरम इस्थान में से हिंदुईजम निकला है या भारतियता निकले है क्या कारण है ठंडे इलाकों से कोई धर्म नहीं निकलता शायद उनके ठंडे बन के कारण क्योंकि ठंडे इलाकों के लोगों की जो प्राथमिक्ताएं हैं वो गरम इलाके के लोगों से बिलकुल अलग होंगी आप जड़ा सोचें अगर मान लीजे लगातार पीडी दर पीडी आपको बहुत बरफ के छेत्र में रहना है तो आपकी प्राथमिक्ताएं तो बिलकुल अलग होने वाली है उन लोगों से जो पीडी दर पीडी पीडी दर पीडी गरम इलाकों में रहते हैं तुनलात्मक्रूप से प्राथमिक्ताएं तो अलग होने वाली हैं दूसरे के घर की प्राथमिक्ताएं कुछ अलग हैं उसके हिसाब से वो अपना घर बनाता है दो घरों की प्राथमिक्ताएं कभी एक जैसी नहीं होती तो दो घरों की वास्तू और रचना भी एक जैसी नहीं होती दो घरों की रसोईयां भी एक जैसी नहीं होती किसी घर की रसोई में कुछ खास तरह की चीज है दूसरे में कुछ खास तरह की चीज है वो सब प्राथमिक्ताओं का किस्सा है तो यूरोप के लोगों की प्राथमिक्ताओं शायद सबसे ज़्यादा यह होती होगी इस बरफ से बचना इस ठंड से बचना किसी तर पर एयर कंडीशनिंग की जरूरत पड़ती है हमको नहीं है क्योंकि हमारी प्राथमिक ताम है ठंड से लगातार बचना शामिल नहीं है तो शायद नहीं है आप जानते हैं यूरोप के सभी मॉल्स शॉपिंग कॉमप्लेक्स अमेरिका के सभी मॉल्स शॉपिंग कॉमप्लेक्स उनकी पब्लिक बिल्डिंग्स प्राइवेट बिल्डिंग्स सभी सेंट्रली हीटिट और सेंट्रली कॉल्ड होती है अब इसको लेकर अगर हम कोई अपनी ओपिनियन बनाते हैं साब देखो ये कितने उचे लोग है कितने हमसे आगे लोग है जो सब कुछ इन्होंने सेंट्रली कूल्ड और सेंट्रली हीटिट बना रखा है तो ये हमारी मूर्खता है उनकी नहीं है क्योंकि वो उनकी प्राथमिक्ता का हिस्सा है उनको जिन्दा रखना है अपने आपको तो गाडियों को भी ऐसा ही बनाना पड़ेगा सेंट्रली कूल्ड और सेंट्रली हीटिट कई बार हम यूरोप के अखवारों में पढ़ते हैं अमरीका के अखवारों में पढ़ते हैं और इस तरह की बहुत खबरें आती है कि इतनी बरफ गिरती है गाड़ी चल नहीं सकती है तो गाड़ी को अंदर से स्टार्ट करके हीट करके बैठना पड़ता है घंटों घंटों तक इंतजार करने के लिए कि मौसन साफ हो तो हम एक किलो मीटर आगे बढ़ें अब हम इसको एक विशेष्टा के रूप में जब प्रचारित करना शुरू करें अरे साफ यूरोप की तो सभी गारे सेंट्रली हिट्टिड होती है तो वो हमारी मुर्खता है उनकी वो विवश्टा है उनके लिए वो आवश्चकता है उनके लिए वो प्राथमिकता है उनकी वो प्रायोरिटी है अब अगर वही प्रायोरिटी को हम नकल करना शुरू करें जिस इलाके में साल में नौ महीने क्या बारो महीने भेंकर सूरी के दर्शन होते हो गर्मी पढ़ती हो धूप मिलती हो अगर हम भी वैसी नकल करने की कोशिश करेंगे तो वो हमारे उपर हसेंगे ही इस से जादा कुछ नहीं करेंगे कि क्या मुर्ख लोग है ये अपने हिंदुस्तान में भी वैसे ही कर लेना चाहते हैं जैसे हम है हम तो मजबूरी में हैं क्योंकि हमारी व्यवस्ता ऐसी है ये तो शौक के साथ उस रास्ते पे जा रहे मैं कहना ये चाहता हूँ कि शायद हिंदुस्तान की सभी गाड़ियों को सेंट्फली हीटेड और सेंट्फली कूल करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मौसम ही हमारे हाँ इस तरह का है लेकिन अगर हम इसी तरह की गाड़ियां बनाते जाएं बनाते जाएं और अपने को अभ्यस्त करने की कोशिश करें तो ये तो कुछ ऐसी ही कहानी है बिना जाने समझे दूसरों की नकल करना और उसको हम अपनी हीनता के साथ जोड़ें और उनकी उचाई के साथ जोड़ना शुरू करें देखो यूरोप अमरीका वाले बहुत उचे हैं जो सेंट्रल एर कंडिशन सिस्टम सब जगे बनाते हैं और सेंट्रली कार बनाते हैं एर कंडिशन औरी और हम नहीं कर पाते हैं तो हम पीछे हैं वो हमसे आगे हैं इस तरह का जब तुलना करना शुरू करते हैं तो ये सिवाय हास्यास पदोने के और कुछ नहीं है एक बार उनका छेत्र क्या है ये हमारे समझ में आए तो हर चीज उनको समझ में अब देखिए जब आप बहुत ठंड वाले इलाके में रहेंगे तो आपको अपने को गरम रखने के लिए कुछ न कुछ एक्स्ट्रा क्यूरी कुलर करना पड़ेगा एक्स्ट्रा एक्टिविटीज करनी पड़ेगी ताकि आप गरम बने रहें ने तो ठंडे पड़ गए तो तो आप गरम बने रहें इसके लिए कुछ ऐसा करते रहिए तो आप जिरा ध्यान दे यूरोप के देशों में लोगों के अपने वैयक्तिक जीवन के जो कुछ है हिस्से वो किस तरह के हैं उदारें के लिए उनका डांस उनका डांस ले ले उनके डांस में हम हमेशा देखते हैं यूरोप और अमेरिका में कि सबसे ज्यादा तेज पद संचालन होता है अगर आप पूरवी यूरोप में जाएं जिसको सोवियत सन पहले कहा जाता था और सोवियत सन का जो पडोस है पॉलेंड है चेकोसलोवाकिया, बल्गारिया, रूमानिया हंगरी आदी-आदी वहाँ का कोई भी डान्स देखे हैं जो यूरोप का हिस्सा तो सबसे फास्ट सबसे तेज पद संचालन उनी के नत्ते में है क्यों? यूरोप का डान्स आपने देखा है बहुत सारे ट्रूप्स आते हैं जिनके डान्स मैंने दिल्ली में देखे हैं मुंबई में देखे हैं वो इतना तेज क्यों करते हैं? शायद वो उनकी जरूरत होगी क्योंकि इतना तेज करने से शायद शरीर में उर्जा जादा पैदा होती होगी तो शायद उस ठंड से लड़ने में मतद करती होगी हम भारत की बात करें भारत की कल्पना करें यहां जो वातावरण है और व्यवस्था है यह गरम है और थोड़ी जादा ही गरम है गर्मियों में तो अती गरम है पचास डिग्री सेंटीग्रेट है तो पचास डिग्री सेंटीग्रेट वाले छेतर में रहने वाले लोग अगर डांस बनाएंगे तो वैसा तो नहीं हो सकता जैसा उनका है क्योंकि हमारे पास तो पहले से ही गरमी बहुत है तो हमारे डांस जितने होंगे उसके जो पद संचालन होंगे वो बहुत साफ्ट होंगे कम होंगे, धीमे होंगे रिदम भी उतना ही धीमा होगा पद भी उतने ही धीमे रखे जाएंगे संचालन भी उतना ही धीमे होगा अब इसको लेकर हम जब ये कंपरीजन करें कि भाई उनका डांस तो बहुत अच्छा है पॉप है, रॉप है और उनका जो म्यूजिक है वो इतना फास्ट है क्योंकि म्यूजिक फास्ट होना ही पड़ेगा जब डांस फास्ट है आप ऐसा तो नहीं कर सकते हैं कि डांस उनका फास्ट है और म्यूजिक स्लो हो जाए ये तो होने वाला नहीं है होएगा तो बैठेगा नहीं कहीं सामजस से नहीं बैठेगा तो उनको अपना सामजस से बिठाना है डांस फास्ट करना है तो म्यूजिक फास्ट रखना पड़ेगा तो म्यूजिक भी वैसा ही है तो हम बार बार ये कहते हैं ये तो European music बहुत fast है समझ मैं नहीं आता तो सुनते क्यों है जरूरत क्या है उसकी उस थंडे छेतर के लोगों की जो निजी जिन्दगी है वो कैसी है प्राइवेट लाइफ कैसी है अभी मैं आप से जो बात करूँगा वो पिछले लगबग 2000 साल की बात करूँगा एक साथ बात करूँगा क्योंकि सन के हिसाब से करूँगा बहुत लंबा हो जाएगा आज से लगाकर पिछले 2000 साल तक माने आज सन 2005 है तो लगबग पहली शतापदी तक कैसा है यूरोप का निजी जीवन आज भी चल रहा है लगबग उतना ही जो मैं कहूंगा आप से और ये जो कहूंगा वो प्लेटो के हिसाब से सॉक्रेटीस के हिसाब से दिकारते के हिसाब से लेविनिज के हिसाब से उनके जो प्राइवेट लाइफ के रिसर्चर्स है उनके हिसाब से कहूँगा मेरे हिसाब से नहीं कहूँगा यह जो प्राइवेट लाइफ निजी जीवन है इसमें मैं शुरू करता हूँ परिवार से कि वहां परिवार कैसा है और फिर हमारे यहां कैसा उसमें मैं आऊंगा तुलना के लिए परिवार कैसा है तो उसमें आपक में परिवार नहीं है परिवार के नाम पर किसी तरह का एक कॉंगलो मेरेशन है हम जो परिभाशा करते हैं परिवार की वैसा वहां कुछ भी नहीं है सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा लोग आज भी यूरोप में बिना परिवार के रहते हैं बिना परिवार के रहते हैं मने या तो पत्नी या तो पती या तो इस्त्री या तो पुरुष अलग अलग तो परिवार तो बनता नहीं है एकल पिता, एकल माता, सिंगल पेरेंट्स एक शब्द चलता है यूरोप में सिंगल मदर और सिंगल फादर, ये बहुत बड़े पैमाने पर है सत्तर प्रतिशत लोग इसी में हैं लगभग, अमेरिका में भी लगभग वैसा ही है अब ये जो कुछ है सत्तर प्रतिशत बिना परिवार के तो वहाँ तो कुछ ऐसा है नहीं परिवार का जो इंसिचुचन है जिसकी minimum qualification हम कुछ मानते है जैसे हमारी कलपना है वैसा वहाँ कुछ नहीं है वहाँ तो सिंगल पेरेंट्स हैं आईदर इस्तुरी और पुरुष अब जो हैं ऐसे इलाके में बच्चों की क्या इस्थति है बच्चे कैसे हैं तो बहुत आश्यरी की बात है ये जानना और समझना कि पूरी की पूरी यूरोपियन सुसाइटी या यूरोपियन सब्विता पैट्रियार्केल है पित्रसब्ता पिता के आसपास है पिता के केंदर में हैं माता का कोई केंदर पूरे यूरोप और अमरीकी सब्विता में नहीं है प्लीज आप अगर चाहें तो इस हॉल से बाहर जाएं प्लीज मैं आप दोनों से कह रहा हूं आप से मैं दोनों से कह रहा हूं आप चाहें तो इस हॉल के बाहर चले जाएं क्योंकि मुझे बोलने में बहुत तकलिफ हो रहे हैं और दूसरों को सुनने में तकलिफ हो रहे हैं कम से कम आप यहां अमरीकी सब्विता का यह लक्षन पेशना करें कि आप इंडिवीज्वल हैं और हम सब एक समाज के से हां तो हो आप मेरे व्याःखियान के बात कहिए ना ? ऐ तो आप जाने दीज के मुझे होने के境 कर रहा हैं इतनी देख रहा हूं कि आप दोनों अपनी आप करने तो बाहर जाके करें. यह तो आप बाद में कह सकते हैं। श कल लिस तरह से आप बायर बैठ कर भात करें यह तो भारती सभी आ कि अन्कुल बैठता की भी। तो तो अगर आपको नॉंसंस लगता है तो यहां से जाईए, आप यहां क्यों बेठे हैं? I am also belong to this country. तो शांति से सुनिए उसको. अगर सुनना है तो शांति से सुनिए, उत्तर देना है तो शांति से दीजिये, ये तो कोई तरीका नहीं है कि कोई बात कर रहा है और आप बीच-बीच में अपनी बात करें, तो वह बाहर जाके कर सकते हैं, इस होल में दो दरवाजी हैं. Jenshav.. Sorry Vichir Pan Odd.. Sorry but.. वो आप की opinion हो सकती है, सब की नहीं है वो.. अजरिया आप तो प्रूंशी नहीं तो जाइए ना आप पैस बहत कर्या है, इस्टर्लब करिया आप किस बात कर रहा है जैसा कुछ बन नहीं पाया है आज तक सिंगलतन सब कुछ है एक माटा है एक पिता है और उसके साथ बच्चे चाहे तो है नहीं तो ओर फेनेज में हैं जादा तर इस तरह की स्तिती है तो परिवार की जैसी हमारी कलपना है वैसा कुछ नहीं है हम जब अपनी शब्दों को इस्तेमाल करते हैं तो कलपना भी उसके साथ हमारी ही जुड़ती है जैसे हम कहते हैं न यूरोपियन परिवार तो परिवार की हमारी परिभाशा वहां बैखती नहीं है उनकी जो परिभाशा है उसमें वो एकल परिवार भी परिवार माना जाता है मैं कहना यह चाहता हूँ उनके अकेली कोई माँ अपने बच्चे के साथ रहती है तो वो परिवार ही माना जाता है अकेला पिता अपने बच्चे के साथ रहता है तो परिवार ही माना जाता है भारत में वो माननेता नहीं है भारत में तो माता पिता साथ में रहते हैं बच्चे उनके साथ में हैं और सिर्फ माता ही पिता नहीं उनके साथ दादा दादी भी है नाना नानी भी है चाचा चाची भी है मौसा मौसी भी है मामा मामी भी है ये भी है तो हमारे परिवार कांग बनता है और इसी परिवार का एक बड़ा हिस्सा कुटुम्ब होता है कुटुम्ब का बड़ा हिस्सा कुल हो जाता है कुल का बड़ पढ़ता चला जाता है, शुरू यहां से होता है, हमारे यहां परिवार, लेकिन उनके यहां इस तरह का है नहीं, तो हम जब European परिवार या American परिवार कहना शुरू करते हैं, तो गफलत वहीं पर हो जाती है, हम अमारे शब्दों को उनकी सभिता में जब फिट करने की करते हैं तो उसमें confusion बहुत हो जाता है तो अपने शब्दों को अपनी सभिता तक सीवित रख कर उनके शब्दों को इस्तेमाल करें तो अच्छा है तो उनका शब्द है family family माने परिवार नहीं होता जो मैं ध्यान में लाना चाहता हूँ वो ये जब हम भाशांतर करते हैं तो बहुत बड़ा नुकसान करते हैं अपने साथ जैसे भारत में हमने भाशांतर कर दिया religion माने धर्म कर दिया अब religion बिल्कुल अलग है प्लैटो की जो definition है religion की वो हमारे धर्म पर fit ही नहीं बैठती कहीं हम जब धर्म की बात करते हैं तो यह है कि जो धारण कर सके हैं धारण करने योग हैं वो सब कुछ धर्म है उनके यहां यह कहीं है ही नहीं पूरी philosophy में नहीं है धारण करने योग वहां कुछ है ही नहीं जिसे वो कहें, वो religion को क्या मानते हैं, आप नतिला कैसे लगाया, ऐसे लगाया, घंटा ऐसे बजाया, वैसे बजाया, अगर बत्ती लगाई के, मौम बत्ती जलाई के, काटा के, ये उनके आँ सब कुछ religion में काम आता है कहने के लिए, हमारे यहां तो ये religion से बहुत दूर तक का इसका वास्ता नहीं है, इसको तो हम कर्मकांड के रूप में कहते हैं, धर्म तो बिलकुल अलग है, कर्मकांड तो बिलकुल अलग है, हम एक संप्रदाय वाले हैं, तो हम एक तरह के कर्मकांड करेंगे, एक दूसरे संप्रदाय वाले दूसरे तरह का कर्मकांड करेंगे दक्षिन में आप चले जाएए कई लोग ऐसे हैं जो इस तरह सितिलक लगाते हैं लेकिन वो religion का हिस्सा नहीं है हमारे हैं वो हमारे हैं कर्म कान का हिस्सा है तो उनके यहां का religion हमारे यहां का धर्म नहीं है उनके यहां की family हमारे यहां का परिवार नहीं है हमने क्या किया है भाशा की सहूलियत के लिए भाशांतर के रूप में शब्दों को इस्तेमाल करना शुरू किया है और उससे बहुत कुछ गलतियां हम करते हैं और वो हमारी उन गलतियों पे हसते हैं हम जब family planning की बात करते हैं न, तो हमरे यहाँ तो family है नहीं, उसको plan क्या करें? उनके यहाँ family है, तो उसको plan करना है. हमरे यहाँ तो परिवार है. उनके यहाँ तो परिवार नहीं है, family है. तो family planning पूरा एक policy के रूप में जब इस देश में चले, तो हासी अस्पद ही दिखाई देता है परिवार के बारे में बात करें तो कुस्स समझ में आती है तो कई ह residence क्या होता है कि शब्द उनके हम ले लें और अपने हिसाब से भाष्ण तेरकर करके इस्तिमाल करें तो उनके आप family हैं, परिवार नहीं है हमारे याब پरिवार है उनके याँ नहीं है तो अब दोनों अलग-अलग है और में जो कहना चाहता हूं इसमें कोई उ उचा नेचा की बात नहीं है वो अलग है हम अलग है जैसे कई बार यह कहते हैं नो उरोप की सब्गेता में भारत की सब्गेता में बहुत कुछ common है ऐसा कुछ भी नहीं है जो common है अगर कुछ है तो वो जबरजस्ती से किया हुआ है जैसे वहाँ का पीशा आ गया बर्गर आ गया और हमने खाना शुरू कर दिया तो common हो गया या वहाँ से पेपसी कोक आ गया हमने पीना शुरू कर दिया तो common हो गया वो सब्विता का अंग नहीं है वो नकल किया हुआ एक हिस्सा है चाउमीन वहां से आ गया हमने खाना शुरू कर दिया सिवई के इस्थान पर तो वो अंग नहीं बनता सब्विता का तो common है ऐसा कुछ होता नहीं है किसी भी civilization में कोई भी सब्विता में दुनिया में आप जाईए कुछ भी common नहीं होता है नहीं तो सब्विता ही नहीं बनती है सब्विता बनती ही इसलिए हैं कि वहां कुछ अलग है यहां कुछ अलग है और संस्कृति उसका एक छोटा सा हिस्सा होती है सब्विता कुछ बड़ी चीज है संस्कृति उसमें छोटा सा कुछ हिस्सा जैसा है सब्विता और संस्कृति का अगर अंतर समझना चाहे तो भारत के हिसाब से यूरोप में तो ये अंतर भी नहीं है यहां के हिसाब से मैं एक उधारन आपको देता हूँ आपको अगर मैं यह कहूँ कि कोई माँ है या बहन है वो बंगाली तरह से साड़ी पहने हुए है तो तुरंट आपके दिमाग में कोई पिक्चर भूनता है बंगाली तरीका क्या है साड़ी पहनने का कुछ है फिर इसी तरह से मैं कहता हूँ कोई एक माँ है बहन है वो आसामी तरीके से कोई साड़ी पहनी हुई है तो तुरंत आपके दिमाग में एक पिक्चर बनता है कि आसामी तरीका कोई है साड़ी पहनने का फिर मैं कहता हूँ कोई गुजराती तरीके से माँ और बहन साड़ी पहन कर खड़ी हुई है तो तुरंत आपके दिमाग में कोई एक इमेज आती है एक तरीका है गुजराती साड़ी पहनने का फिर पंजाबी है तो ऐसे अगर आठ दस राजियों के मैं नाम लूँ और आपसे कहूँ कि देखो ये गुजराती साड़ी है ये मराटी साड़ी है ये बाबंगाली है ये आसामी है ये मनिपूरी है ये आदे-आदे इस तरह की साड़िया है तो ये जो अलग अलग तरीके है साड़ियों को पहनने के ये है संस्कृति और ये जो साड़ी है वो है सब्विता तो सब्विता और संस्कृति का जो अंतर है वो किछ इस तरह का है civilization है, साड़ी और तरीके जो उसको पहनने के हैं वो है हमारी संस्कृति तो भारती अता में सब्विता और संस्कृति में जो परिवार की बात है वो में कुछ अलग तरीके की हमारी उनकी अलग तरीके की तो अब उनकी जो family है कैसी है family ये है कि प्रेक्ट्रियार केल मैंने आपसे कहा पिता है वो सर्वच है और पिता की हैसियत जज के जैसी है माने एक बार उसने कोई फैसला सुना दिया वो सुप्रीम है वो रीकंसीडर नहीं होता लगबग 2000 साल पूरे यूरोप में सन 1950 से लेकर पहली शतावदी तक यूरोप के सभी परिवारों में पिता सर्वच है 1950 तक और यही कारण है कि सन 1950 तक यूरोप के सभी देशों में सिर्फ पिताओं को वोट डालने का अधिकार होता था आप सोच सकते हैं यह बार अमेरिका में 1950 तक बिपेन में सन 1950 तक यूरोप के देशों में लगबग 1950 तक सिर्फ पुरुष ही वोट डाल सकता था इस तरी को वोट डालने का अधिकार नहीं क्योंकि फैमिली में इस तरी का कोई महत्त नहीं पित्र सब्तात्मक सब्ता पेट्रियार के अल जिसको हम कहते हैं उनके शब्दम वो है और इससे भी आगे चलें तो यूरोप के दस्तावेज बताते हैं कि सन 1950 तक यूरोप और अमेरिका की किसी बैंक में महिला को खाता खोलने का अधिकार नहीं बैंक एकाउंट उपन करने का राइप नहीं अप टू 1950 तो महिलाओं को वोट डालने के अधिकार मिलने चाहिए और महिलाओं को बैंक में खाता खोलने का अधिकार मिलना चाहिए इस पर एक जबरजस्त आंदोलन शुरू हुआ फ्रांस से और उस आंदोलन की नेत्री थी सिमोन दा बोवार और उसका सबसे बड़ा नारा था कि जो पुरुष को अधिकार है वोट देने का, बैंक एकाउंट खोलने का, संपत्ती का मालिक होने का, वो अधिकार महिलाओं को मिलना चाहिए और ये आंदोलन बहुत लंबे समय तक चला जियोंपाल सात्र जो बहुत बड़ा फिलोसफर माना जाता है फ्रांस का और अभी यूरोप का सिमोन दा बोवार जो उसकी सहयोगी थी इन लोगों ने मिलकर ये बहुत बड़ा केंपेंग स्टार्ट किया जिसको फेमिनिजम माना जाता है या फेमिनिजम मूमेंट कहा जाता है इस्तुरी मुक्ती आंदोلا जैसा हम उसका भशांतर भारत में करते हैं इस्तुरी को मुक्ती किससे इस व्यवस्था से जिसमें उसको वोट देने का अधिकार नहीं बेंक एकाउंट खुलने का अधिकार नहीं जो अधिकार है वो सब पुरुष को हैं, पिता को हैं, मा को तो कोई अधिकार में और इसमें इंट्रिस्टिंग बात जो समझने की है, जो आसानी से डाइजेस्ट नहीं होती, जो प्लैटू अपनी किताब में लिखता है वो कहता है कि बच्चे का पैदा होना भी मा के अधिकार में नहीं है, वो पिता का ही अधिकार है अर्थार कोई गर्भ में बच्चा आ गया है तो उसको पैदा होना है या नहीं, वो पिता तै करेगा, मा तै नहीं कर सकती जन्म देना है नहीं देना है उसके पती पर निर्बर है पत्नी कुछ उसमें हा ना नहीं कह सकती यह अनिकार नहीं है और रूसो जो मौडरन फिलोसफर माना गया है उसके पांच बच्चे हुए पांचों के बारे में वो अपनी आटोबाइग्रफी में लिखता है कि मेरा फैसला था पत्नी का नहीं और फिर उसको कहा गया कि यह गलत है या सही है तो उसने का 2000 साल की परंपरा है उन्हेंने उसको निभाया तो यह वहां की व्योस्ता है तो पिता है, पुरुष है, मुख्य है परिवार का मुख्या है, कुल पती है, कुल पिता है जो कहना चाहिए अभी जो तय करेगा वही तय करेगा माता कुछ तय नहीं कर सकती और इससे भी आगे यूरोप के सभी गाउं में अब शहरों में थोड़ा ये बंद हुआ है पिछले 50 साल से यूरोप के गाउं में आज भी बहुत सारी जिन जातिया है जिनको यूरोप में आदिवासी कहा जाता है वहाँ अभी भी यही है पिछले 50 वर्षों में वहाँ नहीं कुछ बदला है इससे भी आगे एक बात जो मैं आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ कि बच्चा पैदा हुआ पिता की मरजी से माने सिर्फ गर्वधारण किया मरजी पिता की है अब उसको जिन्दा रहना है या नहीं और सामन रूप से यूरोप में 2000 साल की एक परंपरा है कि बच्चे जितने पैदा हों उसमें से तीन चौथाई को लावारिस छोड़ा जाए एबंडन्ड चाइल्ड जैसे रूसों के पाँच बच्चे हैं चार को उसने छोड़ दिया जर से निकाल दिया जनम लेते ही निकाल दिया तो वहां की परंपरा कैसी है बच्चे ने जनम लिया पिता ने उसको किसी कपड़े में लपेटा और बाहर रख दिया दरवाजे पे रख दिया या डस्ट बिन के पास रख दिया या यूरोप के बहुत सारे देशों में चर्च के सेंटर होते हैं वहां पहुँचा दिया कि इनको आप पालो ये हम नहीं रखेंगे सामने रूप से तीन चौथाई बच्चे लावारिस छोड़े जाते हैं उसके पीछे उनका लॉजिक क्या है प्लैटो ये कहता है कि बच्चों को पालना अपने वैयक्तिक जीवन में खलल पाईदा करने जैसा है ये प्लैटो की ओपीनियन है इसलिए व्यक्तिकत जीवन में खलल नहीं होना चाहिए और प्लैटो की परिभाशा में व्यक्तिकत जीवन सिर्फ इंद्रियसुख के लावा कुछ नहीं है अपने ह। इंद्रियसुख शरीर सुख यही सबसे उचा है बाकी सब इसके नीचे है और इंद्रिय सुख और शरीर सुख लेने में बच्चे सबसे वड़ी वादा हैं इसके घर में नहीं आप छोड़ो दो उनको पैदा हुए तो छोड़ो प्लैटो ने अपने बच्चे छोड़े प्लैटो की चार पत्निया हैं उसमें से एक शादी वाली है तीन बिना शादी की हैं तो जितने बच्चे हैं सब छोड़े सॉकरिटीज ने यही किया लेबिनिज ने किया दिकारते ने किया रूसो ने किया सबी फिलोसोफर्स अपने बच्चों को लावारिस छोड़ते अब प्लैटो कहता है कि यह जो लावारिस हैं इनकी जिम्मेदारी राज जी की है परिवार की नहीं फैमिली की नहीं तो राज जी इनको समा ले तो राज जी क्या व्यवस्था कर रहा है इन लावारिस छोड़े हुए बच्चों की व्यवस्था के लिए राज जी ने चर्च को खड़ा किया पैसा दे कर कि आप इनकी व्यवस्था समालो तो जितने भी चर्च पूरे यूरोप और अमेरिका में आपको मिलेंगे सभी चर्चों के और्फेनेज सेंटर आपको जरूर मिलेंगे बिना और्फेनेज के कोई चर्च यूरोप में नहीं होता सभी चर्च में लावारिस बच्चों के केंदर आपको मिलेंगे और जो लावारिस बच्चों के केंदर चर्च के साथ जुड़े हुए है जहाँ पर बच्चों की ट्रेनिंग होती है ट्रेनिंग का माने जो कुछ भी उनको जिंदगी चलाने के लिए सिखाया जाता है वो ट्रेनिंग देले वाले इंसिट्यूशन्स को कॉन्वेंट कहा जाता है कॉन्वेंटर था लावारिस बच्चों के लिए बनाया गया इंसिचूट जिन बच्चों को उनके माता पिता ने छोड़ दिया है जो पल रहे हैं चर्च की तीमारदारी में और चर्च को पैसा सरकार दे रही है और ये पैसा यूरोप की सभी सरकारें अपने बजट में से निकालते हैं सबसिडी के नाम पर सोशल सिक्योरिटी के नाम पर और यूरोप की सभी सरकारों के बजट का हाईस्ट एक्सपेंडीचर सोशल सिक्योरिटी में ही है इंक्लूडिंग अमेरिका तो वो social security expenditure में एक बहुत बड़ा expenditure है convent का अब मेरे समझ में ये बात बिलकुल इस पश्टाने लगी है पहले मैं बच्पन में नहीं जान पाता था कि ये भारत में जो convent school है इन school में हम जब पढ़ने जाते हैं या पढ़ाते हैं अपने बच्चों को तो बच्चों को इस school में mother father कहना क्यों सिखाते है teacher कहना क्यों नहीं सिखाते है जैसे भारत में बहुत सारे convent है उसका principal father है या तो कोई mother है या तो कोई sister है या तो कोई brother है teacher कोई नहीं है वहाँ पे क्यों कि यूरोप में तो कॉन्वेंट इसकूल हैं ही लावार इस बच्चों के लिए जिनके मदर फादर का पता नहीं है तो किसी तरह मदर फादर की थोड़ी अनभूती हो सके इसके लिए वो अपने आप मदर फादर ब्रदर सिस्टर सिखा थे हमने जैसे का तैसा कॉन्वेंट का ढाचा वहां से आयात कर लिया या जवरजस्ती हमारे ऊपर ठोक के बिठा दिया अंग्रेजों ने जो भी कहना हो वो अभी भारत में वैसे ही चलता है जैसे यूरोप में चलता है बारत के जैपूर के किसी भी कॉन्वेंट स्कूल में आप चले जाएए बच्चे को फादर ही कहलवाएंगे वहाँ के प्रिंसिपल को कि यह फादर है जो लंबा चोगा पहन के है और वो सिस्टर है या तो वो मदर है या तो वो ब्रदर है कोई टीचर नहीं है क्योंकि वहाँ नहीं है तो यहाँ भी नहीं अब इससे भी ज्यादा इंफ्रिस्टिंग एट बात में आपसे और कहता हूँ तब आपको और समझ में आएगा कि हमारी मूर्खताएं क्या है हमारी अपनी यह जो मदर फादर नहीं है जिन बच्चों के जो कॉन्मेंट में वहाँ पढ़ते हैं उन बच्चों को जो ट्रेनिंग देने वाले इंसिट्यूट्स हैं उन ट्रेनिंग देने वाले इंसिट्यूट्स में एक डिनोमिनेशन है या एक नाम करण है अकेले कुछ ऐसे बच्चों का जिनको बास्टर्ड कहा जाता है literally कहा जाता है यूरोप में बहुत सारे बच्चे हैं जिनको बास्टर्ड कहा जाता है बास्टर्ड कौन है बास्टर्ड वो है जिनके माता पिता नहीं है और जिनके माता पिता है वो नहीं है बास्टर्ड बाले जिनके परिवार हमारे जैसे हैं अगर हम कल्पना करें उनके यहां पैदा हुए बच्चों को बास्टर्ड नहीं कहा जाएगा कभी बास्टर्ड वही है जिनके माबाप का पता नहीं है और जो bastard है वो नागरिक नहीं है और हो नहीं सकते। citizenship उनको नहीं मिलेगी। citizenship किसको मिलेगी? जो उनके माता पिता है और उनकी अपनी family है। वो बच्चे ही citizen होंगे जिनके माता पिता का पता नहीं है। और्फेनेज में बले हैं, कॉन्वेंट में पढ़े हैं, उनको नागरिक्ता नहीं है, और आपको सुनकर आश्वरे होगा, 1935 तक इंग्लेंड में और यूरोप में कॉन्वेंट पढ़े हुए किसी भी बच्चे को नागरिक्ता नहीं मिली, कई लोगों को तो संधर्श करना नागरिक्ता के लिए, मैं आपको एक नाम बदाता हूँ, रोम में एक राजा हुआ, क्लॉडियस, बड़ा राजा है, बहुत बार उसकी चर्चा है, यूरोपियन हिस्ट्री में, क्लॉडियस बास्टर्ड है, और उसको राजा होने के रास्ते में सबसे बड़ी बड़ा रिलेत उसको लगती है, अपने मैं तो राजा होने की मन में कल्पना है, तो अब उसको रास्ता कैसे क्लियर करें, तो क्लॉडियस ने क्या किया है, अपने आपको किसी फेमिली में दद्तक करवाया, राज्तक में पुरणई एक अधने की परंपरा ये हुआ तो सब कहते हैं न और एक हमारे हां मुहावरा इस्तेमाल होता है कि रोम जल रहा था और नीरो बासुरी बजा रहा था तो वो नीरो वो नीरो भी इसी रास्ते से गया राजा होने तक मने राजा होने के लिए रागरिक होना है नागरिक होने के लिए माता-पिता होना है अगर आपके माता-पिता नहीं है तो राजा होने की स्थिती नहीं है तो आपको कहीं दत्तक होना पड़ेगा किसी बड़े परिवार का दत्तक होना पड़ेगा फिर आप उस रास्ते पर जा सकेंगे ये उनकी परिवार की व्यवस्था है अभी भारत में देखें भारत में आजादी के पहले से और पिछले दो पाँच हजार साल तक जितनी कलपना हमारी दूर तक जाती हो रामचंदर जी के जमाने तक जाती हो क्रश्नी के जमाने तक जाती हो उसके पहले तक कहीं कलपना जाती हो तो परिवार में बच्चे का होना मा के उपर निरुभर है भारत में बिल्कुल उल्टा है मा चाहेगी तो बच्चा होगा नहीं तो नहीं होगा ये हमारे यहां की प्यवस्ता है और भारत में आज भी जिनको हम आदिवासी और बनवासी कहते हैं आप वहाँ चले जाएए पूरी सुसाइटी मैट्रियार की अल है मात्र सत्तात्मक है नौर्थीस्ट में आप जाएंगे आसाम के उपर कहीं भी नागलेंड, मिजोरम, मनीपूर, त्रिपुरा, सिक्किम वहाँ आपको सब कुछ दिखाई देगा मा के इर्दगिर्द घूमता हुआ और उनसे जब हम बात करते हैं तो वो कहते हैं हाँ ये तो हजारों साल की परंपरा है हमारी और नौर्थीस्ट में आपको सुनकर आश्यर होगा शादी होकर बेटी घर से नहीं जाती है लड़का घर में आता है ये भारत की उन सभी समाजों में हैं जिनको दुर्बागे से हम शिडूल ट्राइब्स कहते है शादी होकर बेटी नहीं विदा होती है लड़के को घर में लाये जाता है दमाद बना कर और संपत्ती की मालिक लड़की होती है लड़का नहीं होता है योरोप में इस तरी को संपत्ती का कोई अधिकार 1950 तक नहीं है उसके बाद आया है जिसको modern योरोप कहा जाता है उसमें आया है यहां तो पहले से है और यहां अगर आप इसको समझना चाहें कि भारत की सारी व्यवस्थाएं मा के इर्दगिर्द घूमती हैं घर के सारे बड़े फैसले माताइं करती हैं इस देश में बले वो लंबा घूमगट निकाल के बैठी हो इससे कोई फरक नहीं पड़ता मैंने राजिस्थान में क्या, मधिप्रदेश में क्या, भारत के उत्तर में क्या कहीं भी देखा है, छोटे छोटे गाउं में देखा है लंबा घूमट निकाले हुए महिलाएं घर के फैसले ले थे एक बार ऐसे एक बहुत महतुपूर केस में मुझे अनभव हुआ, मेरा एक दोस्त है वो अपनी बहन की शादी करने के लिए एक गाउं में गया, पश्चमी उत्तर प्रदेश में तो जिस गड़ का लड़का था, वहाँ पर हम बैठे, तो उनकी मा, लड़के की मा, लंबा घूमगट निकालके बैठी थी तो लड़के के पिता भी वही बैटे थे लड़का भी बैटा था तो हम सब बात कर रहे थे कि देखो लड़की ऐसी है ऐसी है आपको मनजूर है तो पिता ने तुरंथ हां बोला लड़के ने हां बोला वो जो मा लंबा घूंगट निकाल के बैटी थी उसने का बस इतने में पिता उठ गया लड़का उठ गया अंदर गए और बाहर आके का कि शादी नहीं हो सकती क्यों हमने का भी क्या कमी है तो हमारी माताजी ने पहले एक लड़की पसंद कर रखी है पस फैसला तो उनी का है तो हम ये जो कई वार गालियां देते हैं न हमारी महिला तौसिक्षित हैं अनपोड़ हैं घूंगट निकाल के बैटी फैसला वही करती है महत तो जो है वो फैसले का है पिता फैसले नहीं करता पिता की भूमिका तो व्यवसाय तक इस देश में सीमित है घर की भुमिका पूरी तरह मा के हाथ में है तो यहां का जो परिवार है वो मात्र सब्तात्मक है और जब मात्र सब्तात्मक है तो उसमें संबंद तो बहुत दूर तक होते है क्योंकि मा तो संबंद के शुरुवात है संबंद ही पहला बनता है वो मा का है तो मा से निकलते हुए फिर संबंद चलते हैं और संबंद चलते हैं तो परिवार और कुल और वंश बड़े होते हैं तो हमारे या जो परिवार की कलपना है उसके केंद्र में मा है वो राम का देख लो, क्रशन का देख लो, या और वसुदेव का देख लो या भारत में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का देखना हो तो देख लो हर्शवर्दन का देखना हो तो देख लो या चानक्य का देखना हो तो देख लो किसी का भी देख लो सभी के केंद्र में मा है और ये जितने महान लोग जिनको हम बार बार नमन करते हैं याद करते हैं उन से पूछो कि भई आप अपने जीवन में सबसे जादा आभारी किस के प्रती हैं तो वो गयते हैं हमारी मा के प्रती आभारी है वो है तो हमको ये संसकार है नहीं होती तो शायद ये नहीं होता तो संसकार देने का काम मा भारत की सारी कविताओं के केंदर में मा है जो बच्चों को सिखाई जाती है बच्चमन से लेके और दूर तक मारे इस्तरी हमारे केंदर में है महिला हमारे केंदर में है मा हमारे केंदर में है तो मा के केंदर होने से परिवार की व्यवस्था कुछ इस तरह की है मात्र सक्तात्मक है और भारत में ये कभी नहीं रहा अमरीका और यूरोप के जैसा जैसे वहाँ वोट देने का अधिकार नहीं बैंक एकाउंट कोलने का अधिकार नहीं आप जानते हैं कि इस भारत में माताओं ने रिगवेद की रिचाएं लिखी है, यजुरवेद की रिचाएं लिखी है, सामवेद की रिचाएं लिखी है, उपनिशदों में बहुत सारा कॉंट्रिब्यूशन माताओं का है मेरे एक परिचित है आरे समाजी है बहुत बड़े वेद के प्रकांड पंडित है मैंने उनसे एक दिन पूछा कि वेद में कुल कितनी रिचाए हैं और उस में से कितनी महिलाओं की हैं तो उनका 37-40 प्रतिशत महिलाओं की लिखी हुई है और उनकी अलग-अलग नाम है जो हम जानते हैं अलग-अलग समय पर तो वेद रच्टी हैं महिलाएं उपनिशद रच्टी हैं महिलाएं तो केंदर में तो रही होगी और भारत के सामन निगाओं में ये दिखाई देता है अभी भी माताएं आर्थित फैसले सबसे ज़्यादा करती हैं अभी भी माताएं सबसे ज़्यादा उत्पादन के काम में लगी हुई हैं इस देश में GDP का जो European American पैमाना हम छोड़ें और भारती ये पैमाना कोई बनाएं तो highest GDP contribution माताओं के द्वारा ही है इस देश में अभी तो हम European पैमाने से नापते हैं तो होता क्या है कि भारत में माताओं का उत्पादन छोड़कर जो कुछ भी इस देश में है वो सब GDP में आता है लेकिन माताओं का उत्पादन हमने कभी GDP में लाया नहीं क्योंकि नकल हमने उनकी क्यर रखी है वहाँ पे माता में पापड बनाती हैं चिप्स बनाती हैं बड़ी बनाती हैं अचार बनाती हैं सबजियां बनाती हैं रोटियां बनाती हैं वगेरा वगेरा बहुत कुछ बनाती हैं वो GDP में इंक्लूड नहीं है क्योंकि नकल हमने वहाँ से की हुई है पित्र सब्तात्म समाच से इस घर में मा नहीं है, वहां की रौनक नहीं है, पवित्रता नहीं है। मैं दक्षन में बहुत सारे मंदिरों में गया हूँ, लेकिन गर्व ग्रह में मैं प्रवेश नहीं कर सका। कारण क्या बुजारी ने कहा कि आपकी या तो मां को लेके आईए या तो पत्नी को लेके आईए तब है मंदिर में जाने के अधिकारिया आप अकेले क्या करेंगे इसमें जाके तो मैंने का भई इसमें प्रशानी क्या है मैं अकेला हूँ तो उन्हेंने का अकेले होने से पवित्रता नहीं आती पवित्रता किसी इस तरी के साथ होने से ही आती है वो चाहे मां के रूप में हो या आपकी पत्नी के रूप में हो और अगर कुछ नहीं है तो बेहन को ले आईए किसी को हम आपको मंदिर में जाने देए उस दिन मेरे समझ में आया अब इस बात को हम पूरे हिंदुस्तान में एक नमक मिर्च लगा कर एक दूसरे तरह से भी पेश कर सकते कि देखो कितना चुआ चूत है इस देश में गुस्ने ही नहीं देते मंदिर में लेकिन उसके पीछे कारण कुछ और है वो पवित्रता का कारण है जो मां के साथ जोड़ा हुआ है और ये भारत में बहुत सारे शास्त्रों में बार बार पढ़ने में आता है सुनने में आता है कि जिस पुरुष की इस्त्री चली गई उसका तो सब कुछ चला गया मा चली गई तो और कुछ बचाई नहीं है पत्नी गई तो बहुत कुछ चला गया विदुर होना बहुत अपमान जनक इस्तिती है समाज में हमारे देश में हमारी मान बिता में हमारी सब बिता तो क्यों है क्योंकि मात्र सब्तात्मक है सब कुछ बच्चे पैदा होंगे नहीं होंगे मा का है बच्चे बड़े होंगे तो क्या संसकार मिलेंगे मा का फैसला है पिता का उसमें कोई बड़ा योगदा नहीं पिता तो थोड़ा supporting hand के रूप में है जो कुछ गड़ रही है तो वो तो मा गड़ रही है तो भारत की सब्विता मात्र सब्तात्मक इसलिए हमने शायद हमारे देश को भारत माता बोला हमने कभी क्यों नहीं कहा भारत पिता भारत माता ही क्यों कहते क्योंकि वारत सब्तात्मक है सब कुछ यहां तो भारत माता ही कहेंगे भारत शब्द तो पुर्लिंग है लेकिन माता तो हमने लगाया है उसके साथ भी गंगा के साथ भी माता लगा दिया गाय के साथ भी माता लगा दिया यमुना के साथ भी माता लगा दिया गंगा मैया है, यमुना मैया है गया मैया है ये मैया है बले वो पुर्लिंग ही क्यों न हो क्योंकि मात्र सब्तात्मक समाज में रहने वाले लोग पित्र सब्तात्मक समाज के लोगों की नकल करें तो अल्टिमेटली क्या निकलेगा आपको अपने इस्थान बदलने पड़ेंगे और उस मेंसे तो बहुत कुछ घालमेल होगा तो अभी मैं आपको इस उधारन को और थोड़ा इसपश्ट करता हूँ कि हम भारत में विदेशी टीवी चैनलों को आज देखते हैं तो जितने भी विदेशी टीवी चैनल हैं जैसे स्टार प्लस आया है CNN है, ATN है, Prime Star है, Prime Sports है वगरा वगरा इन सभी टीवी चैनलों पर कुछ सीरियल आते हैं और उन सीरियलों को भारत वासी देखते हैं और दिखाते हैं लेकिन उनके प्लोट सभी अमेरिका और यूरोप से आते हैं बारत में इस Star Plus पे सबसे ज़्यादा सीरियल दिखाने वाली एक लड़की है जिसका नाम है एकता कपूर उसके सबसे ज़्यादा सीरियल आते हैं सौभागे से एक बार मुझे उससे बात करने का मोका मिला मुंबई में तो मैंने उससे एक ही सवाल पूछा कि आपके जितने भी सीरियल हैं सास भी कभी बहु थी घरगर की कहानी, तेरी मेरी कहानी इसकी कहानी, उसकी कहानी ये सब सीरियल के प्लॉट्स कहां से आते हैं कहानी कहां से आती है तो मैंने का अब मुझे समझ में आ गया कि आपके सभी सीरियल में माताओं को ही सबसे ज़्यादा गालियां क्यों दी जाती है सास भी कभी वहू थी आप अगर इस सीरियल को ध्यान से देखें तो इस सीरियल की सभी इस्त्री पात्र या माताएं पात्र सबसे ज़्यादा दुर्भावना का शिकार है ऐसे ही कसोटी जिन्दगी की या कहानी घर घर की कोई भी सीरियल देखें ये सभी सीरियलों को मैं देख नहीं पाता हूँ लेकिन इनकी स्टोरी जरूर पढ़ता हूँ कभी अखवार में आती है कभी मेगजीन में तो उन सब सीरियलों में एक माता दूसरे के खिलाफ शड़यंत्र कर रही है दूसरी तीसरे के खिलाफ तीसरी चौती के खिलाफ ननत भावी के खिलाफ भावी ननत के खिलाफ माता जो है किसी और के इसी तरह के शड़यंत्र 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 माताओं के बीच में उसको हिंदुस्तान का थोड़ा मिर्च मसाला लगा के पेश किया हुआ है। तो सभी सीरियल उसी तरह के दिखाई देते हैं स्टेशू। चुकि हम अगर अगर अपनी सभिताओं को ध्यान में रखके कोई सीरियल बनाएं और अपनी माननेताओं को ध्यान में रखके बनाएं तो इसके बिल्कुल विप्रीट बनेंगे जो आज हम देख रहे हैं या दिखाए जा रहे हैं। अच्छा मैंने जब इनको कहा कि एकता कपूर को कि आप कोई भारती है माननेताओं के आधार के भी बनाएं तो उनका आप प्लॉट बना के दे दीजे हमारी दिमाग में तो आता नहीं है। क्योंकि हमने तो जो पढ़ा लिखा है वो सब कुछ इसी तरह का है बिना सोचे समजे नकल करते हैं तो इस तरह का तो एक मात्र सब्तात्मक समाज हमारा एक पित्र सब्तात्मक समाज उनका अब कौन अच्छा कौन बुरा इसमें नहीं जाना चाहिए वो अलग हम अलग अब अलग-अलग माननिता और सब्था के लोग, अलग-अलग माननिता और सब्था के ही कारे करेंगे, तभी कुछ अच्छा होगा, नहीं तो उसमें से कुछ खराबी निकलेगा, धाल वेल करेंगे, फीूजन करेंगे तो फिचुड़ी बनेगा इस तरह का यूरोप और अमेरिकन समाज है इसमें और भी बहुत सारी बाते हैं जैसे उधारन के लिए एक बात यह है कि यह जो लावार इस बच्चे है पिर यह कहा जाते हैं अंतमे यूरोप में तो यह अंतमे गुलाम बन के काम में आते हैं कॉन्वेंट से जो बच्चे निकलते हैं वो सब गुलाम बनते हैं और आप जानते हैं कि गुलामी प्रथा दास प्रथा यूरोप का लंबे समय तक चला हुआ बहुत पड़ा अभियान रहा है जिसको यूरोप और अमेरिका की किसी भी समाज ने आज तक ये नहीं कहा कि ये पूरा खराब था वो कहते हैं इसमें थोड़ा सुधार करके अच्छा था इंक्लूडिंग जॉर्ज बुश यहां तक आके जॉर्ज बुश प्लैटो की मननिता को ही आगे बढ़ाता है जब वो एक वक्त विदेता है कि निउ औरलिंस में आया भूकम अभी आया ना पानी का जल जला समिदुरी तो निउ औरलिंस का एरिया उसने 6-7 दिन तक नेगलेक्प रखा लोग मरते रहे, कटते रहे, पिटते रहे, आर्मी नहीं भेजी, सहायता नहीं भेजी और अंत में कहा, वो गुलाम थे सब, तास लोग थे, ब्लैक्स थे, क्या गरना उनके लिए और थोड़े दिन के बाद, उसी तरह का तूफान, और जल जला, उस एरिया में आया, अमेरिका में जहां उनका सबसे बड़ा सेंटर है, केप केने वरल, और वहां से उनके रॉकेट और वो सब छोड़े जाते हैं, और अमेरिका का सबसे अमीर इलाका है, वहां जैसे ही जल जला आया, छे घंटे के अंदर, आर्मी भी पहुँच गई, सामन भी पहुँच गया, सब पहुँ अमेरिका में और यूरोप में ये लंबे समय से हजारों साल से गुलामी की दास प्रथा, और इसी दास प्रथा में इन सब बच्चों का इस्तेमाल होता रहा है, और मजे की बात ये है, कि इसको वो कभी भी खराब नहीं मानते रहे, तो वो दुनिया के जिस भी देश में ग होता है, जो भी पिता है, या उनकी छोडी बहुत पैमिली है, उसमें बच्चा तो एक अधी है, बागी तो और फैनेज में है, और फैनेज से लाई हुए जो बड़े गुलाम बच्चे हैं, वो घर के काम में लगे हुए, तो छोटे से लेकर बड़ा काम सब गुलाम पिता को करने के लिए कुछ नहीं है, जैसे जूता पॉलिश करना है तो वो गुलाम करेगा, इस्तुरी करना है तो गुलाम करेगा, कपड़े दोने है तो गुलाम दोएगा, घर को साफ करना है तो गुलाम करेगा, इस तरह की परमपराएं वहाँ पे हैं, बहुने अपने हाथ से अपने सारे काम करें वो उचा है और दूसरों से कराए तो वो सबसे ज़्यादा शोशल कर रहा है हम उसको गाली ही देते हैं तो भारतियता में क्या होता है मैंने ऐसे इस देश के सैकड़ों करोड़ पतियों को देखा है जो अपने घर में खुद जाड़ू लगा ले अपने कपड़े खुद साफ कर लेते हैं खुद नहा लेते हैं खुद दात साफ कर लेते हैं आप कल्पना नहीं कर सकते यूरोप में जो अमीर जादे रहे हैं 1950 तक उनके दातों पे ब्रश भी गुलाम ही चलाते रहे हैं दातों पे ब्रश तो जब अमीर जादे यहां का घर है तो बहुत साल तक तो अंग्रेज वोईसर आई रहा जिसको राश्रुपती बानते थे तो आप अगर चले जाएं राश्रुपती भवन में तो ऐसे दासों की गुलामों की फौज आपको वहां मिलेगी जिनकी संख्या साड़े चार अजार राश्रुपती भवन में ऐसे कई गुलाम नौकर हैं जो राश्रुपती की बूट पॉलिश के लिए हैं राश्रुपती के कपड़े पे इस्तरी करने के लिए हैं राश्रुपती के ब्रश पर पेस्ट निकाल कर देने के लिए हैं राश्रुपती की मेज सजाने के लिए हैं एक राश्रुपती है और व्यक्ति का तुरूप से 835 करमचारी हैं और दुर्भागे इस देश्का या सोभागे की इस समय जो राश्रुपती है वो भारती अता वाले हैं वो कहते हैं इनकी मुझे जरूरत नहीं निकाल बाहर करो तो सरकार कहती है जी ये प्रोटो कोल है हम नहीं निकाल सकते किसी को आपको मालूम है राश्रोपती ने भारत सरकार के प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री को कई बार लिख कर दिया कि ये 8.500 गुलामों की मुझे कोई दरूरत नहीं है मैं मेरे जूते पे पॉलिश कर सकता हूँ मेरे कपड़े मैं खुद धोता हूँ इस तरी की मुझे आवश्यक्ता नहीं होती क्योंकि मैं बिना इस तरी के कपड़े पहनता हूँ ज्यादा कपड़े मेरे पास है नहीं तीन शर्ट हैं और तीन पेंट हैं दो कोट है दो पेंट है इससे ज्यादा मैं रखना नहीं चाहता एक ब्रीफ केस में मेरा सब सामान आ जाता है तल राश्ट्रपती वह मैं छोड़ना पड़े तो एक ही ब्रीफ केस लेके निकलूँगा एक ही ब्रीफ केस लेके आया हूँ इसलिए मुझे ये 835 लोगों की फौज नहीं चाहिए हटाओ तो प्रधान मंत्री केते नहीं हटा सकते ये तो प्रोटोकोल के खिलाफ है आप उनका इस्तेमाल नहीं कर सकते तो बैठने दीजिए ना आपका क्या विगाड़ते प्रोटोकोल तो चलने दीजिए माने वो वोई सराय वाला प्रोटोकोल जो गुलामी से आया है दास प्रधा से वो यहां कंटिन्यू रखना है हमारे यां तो नहीं है भारती अता में तो कोई किसी को गुलाम नहीं बना सकता क्योंकि हम तो आत्मा की बात करते हैं हम तो कहते हैं आत्मा सबकी समान है परमात्मा का अंश है कोई किसी को कैसे गुलाम बना सकता है हम तो किसी जानवर को गुलाम नहीं बना सकते आदमी की तो बहुत दूर की बात है और अगर बनाते हैं तो वो समाज में विक्रती माना जाता है उसको स्विक्रती कभी किसी में नहीं दिया है ये हमारे देश में नहीं अब हमारे यहां क्या होता है मौडरनिजम में हमने अमरीका और यूरोप से प्रभावित होकर बहुत कुछ करना शुरू किया है जैसे कुत्ते पाल लिए अभी बहुत लोग हैं जो घर-घर में कुत्ते पालते हैं भारती अता में आप कुत्ता घर में बांद के नहीं रख सकते और उनको वेले में पट्टा डालके घुमाने के लिए लेके जाते हैं और फिर वापस लाते हैं उसमें बड़ी शान समझते हैं और अगर उसको पलटके ये कैदो के भाई ये कुत्ते पालने से अच्छा कोई गाय पाल लो तो दूख तो मिलेगा और गोबर का खाद किसी किसान को मिलेगा क्या अब सर्टी की बात करते हो गाई रखेंगे गंदा करती है और वो कुफ़ा कहीं भी गंदा करता है किसी का लिहाज नहीं करता कहीं भी पाउं उठाके मूत्र कर देगा और कहीं भी संडास कर देगा उसको साफ करना हमको अच्छा लगता है क्योंकि यूरोप से आया हुआ है और हम गाये पाले हैं और उसका दूर्पी हैं तो उसमें पचास तर्क सुनाना शुरू कर देते हैं जैपुर शहर में गाये कैसे पाल सकते हैं कानून नहीं है कुटा पालने का कानून बन सकता है तो गाये का भी बन सकता है लेकिन हमने कभी प्रयास नहीं किया तो कुछ घालमेल इस तरह का होता है खिचुडी कुछ इस तरह की होती है तो हम चो हमारी माननेता में ऐसा नहीं है तो हमारे कारी में ऐसा नहीं है होता है तो हम उसको विक्रती मान के छोड़ते हैं वो समाज के लिए आदर्श और उधारण महीं बनता है तो अब हमारी माननिता जिस तरह की है व्यवस्था उसी तरह की बनेगी उनकी माननिता जिस तरह की है व्यवस्था उस तरह की बनेगी और व्यवस्था को चलाने के लिए नियम काइदे कानून उस तरह के बनेंगे जिस तरह की मानने ता और व्यवस्था होगी तो यूरोप और अमेरिका के नियम काइदे कानून उस तरह के हैं हमारे नियम काइदे कानून भी अगर उसी तरह के बनेंगे तो सर्वनाशी होगा अब जैसे वहाँ जितने भी नियाए के कानून है जिसको जस्टिस कहा जाता है उनकी बाशा में वो सभी के सभी गुलामों को ध्यान में रखकर बनाए गए है जैसे पनिश्मेंट के कानून है पनिश्मेंट के कानून यूरोप में है क्योंकि गुलाम है तो गुलामों को पनिश्मेंट देना है और देना है तो किस तरह का सौ कोड़े मारो, दो सो कोड़े मारो, पाच सो कोड़े मारो, हजार कोड़े मारो एक शिलिंग की चोरी हुई है दो शिलिंग की चोरी हुई है या एक पॉंड की चोरी हुई है उसमें 1960 तक लंडन में 40 कोड़े की सजा थी तो इस तरह की व्यवस्था है क्योंकि वो गुला हमारे यहां तो कुछ दूसरे तरह की व्यवस्था थी हर्षवर्धन के समय में चंदरगुप्त विक्रमा दित्ते के समय में और किसी भी राजा के समय में चोरी के लिए जो कानून बने हैं नयाय देने के लिए और यूरोप में हैं उन दोनों का मैं आजका लब्दियन कर रहा हूं जमीन आस्मान का अंतर है और वहां अगर सजा है जैसे भालत के क्रांटवीरों को भी वो सजा देते थे कोडे मारने की क्योंकि यूरोप से आई है वहीं से तो भालत का कोई क्रांटवीर है अंग्रिजạo के खिणा वगावत कि आ पचास कोडे मारो जैसे चंदर शेकर आजाद की कहानी तो आपने सब ने सुनी है कि उनको अदालत में ही कोड़े मारे गए थे तो उन्होंने जज से रियायत माणी कि ये तो बहुत ज़ादा है तो जज ने का अच्छा पांच कम कर दो पैतालीस मार दो ये दया है लेकिन वो जज जानता नहीं है कि दस कोड़े में भी ये मर जाएगा और वही हुआ चंदर शेकर आजाद के साथ तो जो नियायदीश बैठा था कुरसी पर वो कहे कि मैं क्या करूँ मुझे तो जो लॉँ मिला है उसके आधार पर मैंने फैसला दिया है अब इसमें प्रेम, दया, करूणा कहां से फिट बैठती है वेरे समझ में नहीं आता भारती है था कि नजर से मैं नहीं देख सकता क्योंकि मुझे कानून ऐसा मिला है पालन करने के लिए तो चंदर शेकर के केस में जज की ये टिप पड़ी वो कहता है कि भारती था कि नजर से देखूं तो ये बहुत बड़ा जुर्म है जो मैंने किया कि उसको मैंने 50 कोडे की सजा दी बाद में 5 गटा के 45 कर दिया लेकिन चंदर शेकर को जब 10 कोडे पड़े हैं तो बेहोश हो गए तो बेहोशी के बाद इंतजार किया है जज ने दुबारा होश आने पर बाकी 40 कोडे मर वाए 45 तो हम कहते हैं जी बहुत अत्याचार है लेकिन वो कहते हैं ये तो हमरे असामन ने विवहार है इसी तरह से हम सजा देते हैं यूरोप में अपनी गुलामों को तो यही भारत में कर रहे हैं इसी तरह से भारत के क्रान्टिवीरों को सजाएं देने की तरीके जो गुलामों को वहां यूरोप में बरफ की सिल्ली पे लिटा देना और उसको पीठ पर पीछे से डंडे से मारना यूरोप में बरफ बहुत है जब इन पे लिटा दिया पीछे से बहत से मार रहे हैं यही भारत में वो लेके आए और विनायक दामोदर सावर करको पहली बार जब अरेस्ट किया है तो उनको यही दंडे है बरफ की सिल्ली पे लिटा कर पीछे से केंसे मारना जब तक बेहोश ना हो जाए तब तक मारना तो यह जो कुछ भी वो कर रहे हैं हमको ऐसा लगता अत्याचार कर रहे हैं क्योंकि हमारी मानिता केस वो कहते हैं कि हम तो नहीं आए दे रहे हैं क्योंकि उनकी माननिता के तो जगड़ा यही है और इसी जगड़े को गांदी जी ने सब्विता का जगड़ा बताया और गांदी जी ने यह जो कहा कि उनके दस्तावेजों में उसको अंधनुकरण करें या अपनी सब्विता, अपनी संस्कृति और अपनी माननिताओं के पीछे चलें ये बड़ा प्रश्ण इस समय हमारे देश में है फिर हम ये कह सकते हैं कि हाँ भारतिय सब्विता में सब कुछ अच्छा है क्या संस्कृति में सब कुछ अच्छा है, नहीं है, बहुत कुछ खराब है क्योंकि सबी सब्विताओं में बहुत कुछ खराब होता है, बहुत कुछ अच्छा होता है तो हमारी सब्विता संस्कृति में भी बहुत कुछ खराब आ गया है शायद हो नकल से आया हो सबसे बड़ी खराबी अपनी सब्विता में जो पिछले 200, 200, 500 वर्षों में आई है या शायद जादा आ गई हो कि हमने जातियों के आधार पर उच नीच कर दिया इस देश में ये अपर कास्ट है, ये लोर कास्ट है, ये बैकवर्ड क्लास है, ये फॉर्वर्ड क्लास है, ये ब्राम्मन है, ये चमार है, ये चमार नीचा है, ब्राम्मन उचा है क्योंकि चमार हाथ से काम करता है ब्राम मर दिमाग से काम करता है ये जो मूच नीच है ये शायद हमारी सब्विता की सबसे बड़ी बुरा ही हो आज के समय के हिसाब से तो दिखाई ही देती है पहले भी शायद रही हो या इसका कोई दूसरा सुरूप रहा हो उस पर हमें research करने की अभी जरूरत है तो हमें ऐसा लगता है कि ये खराब है तो सभी सब्विताओं के विकास में ये एक मूल करम होता है कि जो खराब है उसको छोड़ते जाओ जो अच्छा है उसको और अच्छा बनाते चले जाओ सब्विताओं का विकास ऐसे ही होता है तो अगर हम मानते हैं कि भारत की सब्विता में कुछ खराब है तो छोड़ें और उसको परिश्कृत करने की कोशिश करें तब तो इमानदार यात्रा हमारी होती है विकास की लेकिन अगर अपनी सब्विता को ही छोड़ दें उसकी बुराई अच्छाई तो बात ही ना करें और सबकुछ विदेशी सब्विता में अच्छा ही अच्छा है बिना जाने बिना समझे उसको आयातित करें तो ये तो सर्वनाश की तरफ ले जाएगी जो गांदी जी कहते है तो मेरी अपनी माननिता में वर्तमान में जो हमारी सरकार है वो गलोबलाईजेशन के नाम पर लिब्रलाईजेशन के नाम पर इस देश को बरबादी की तरफ लेके जा रही है क्योंकि बिना सोचे बिना समझे यूरोपियन अमेरिकन सब्विता को अंधा धुंद तरीके से इस देश में लागू करने की पूरी ताकत लगाई जाए अब हम नागरिकों के सामने ये बड़ा धर्म संकत है कि हम कहां जाएं अगर हमको ये तैय करना है कि हम हमारी सब्विता संस्कृति के साथ जाएं तो पूरी हिम्वत और ताकत के साथ इसको सामोहिक रूप से कहना पड़ेगा और या तो हम समूह के रूप में ये तैय कर लें कि हमको अमरीकी होना ही अच्छा है जैसे पंडित नहरू मानते हैं और आज के प्रदान मंतरी भी मानते हैं कि हम यूरोपियन हो जाएं अमेरिकन हो जाएं उसी में हमारी भलाई है तो पूरा समाज इमानदरी के साथ अमरीकी और यूरोपिय हो जाए मुझे इसमें कोई बुराई नहीं लगती या तो हम इमानदरी से अमरीकी यूरोपिय हो जाएं या इमानदारी से भारतिय रह जाएं ये जो बीच की खिचुड़ी है क्योंकि फ्यूजन कहीं नहीं होता है हो नहीं सकता है सब बिताओं में तो नहीं हो सकता है तो फ्यूजन करने की कोशुश करेंगे तो उसमें से कोई अभीष्ट नहीं निकलेगा हमारे लायक नहीं होगा इतना ही कहकर इस व्याख्यान को मैं विराम देता हूँ और इस व्याख्यान की मदद से एक नया प्रश्न मैं इस समाज में खड़ा करना चाहता हूँ कि हमको जाना किधर है ये तै करें योरोप अमेरिका जैसा होना है तो पूरी ताकत से बने और भारती होना है तो पूरी ताकत से इधर आए समाज के इस तर पर ये तै करने की जरूरत है क्योंकि राजनीत इसे तै करने में समर्थ नहीं है राजनीत समर्थ क्यों नहीं है क्योंकि वो नितांत स्वार्थ में डूब चुकी है और जब नितांत स्वार्थ में कोई डूब जाता है तो वो समाज को दिशा नहीं दे सकता तो ये समाज को ही तै करना है और समाज का हिस्सा राजनीती बने ऐसी मेरी अपेक्षा है हमारा समाज राजनीति को निर्देशित करे, दिशा निर्धारित करे, अपने इस्तर पर तै करके, ऐसी अपेक्षा के साथ मैं विदा लेता हूँ और आप सब थोड़े से नागरिकों के बीच में ये कहा, क्योंकि आप सोचते हैं, समझते हैं, और न सिर्फ सोचते हैं, वल्कि पढ़ सकते हैं, मैंने इतने सारे रेफरेंसिस दिया, आप चाहें तो प्लैटो को पढ़ सकते हैं, उसकी फुस्तक हैं यहां उपलब्द हैं, रिपब्लिक भी उपलब्द है और उसकी सब लिखी हुई है। जैपूर में मिलती हैं। सौकर्टीज को पढ़ सकते हैं। लेविनेज दिकारते किसको भी पढ़ना हो। रूसों को पढ़ना हो तो वो भी यहां उपलब्द है। जैपूर में बहुत सारी लाइबरेरीज हैं। आप उनमें जाके निकाल सकते हैं। और यह जो दूसरे रेफरेंस मेटीरियल्स हैं। वो मैं आपको दे सकता हूँ। क्योंकि बहुत सारी डॉकुमेंट्स हमने कलेक्ट किये हैं। उनके आधार पर हम थोड़ी चोड़ी कुछ CD बना रहे हैं। कुछ cassettes बना रहे हैं। कुछ पुस्तक बना रहे हैं। कभी भी आपको मिल सकती हैं। लेकिन इस बहस को फिर से शुरू करना है। जो गांदी जी उनीस सो नौ में कहे गए। कि यूरोपियन सब्धिता शैतानी हैं। अगर फसे तो सर्वनाश है। निकले तो जीत है। ये गांदी जी मानते थे। मैं अभी उसको मानने लगा हूँ पिछले कुछ वर्शों से क्योंकि मैंने वो देखना शुरू किया है जो गांदी जी आज से सो साल पहले देखकर चले गए। इतनी विनमरता के साथ आपका आभार धन्यवाद और इस विशह पर हम आगे चाहें। तो इससे भी जादा और गहरी बात हो सकती है। इससे भी जादा और गहरा कोई आपके बीच में मैं बात करने के लिए फिर से आ सकता हूँ। लेकिन एक बार मन बने, माने सकता तैयार हो इस तरह का सुनने की और सुनने की ही नहीं, घुनने की चिंतन करने की, तो शायद आने वाले समय में मुझे भी मजाएगा, आपको और ज्यादा मजाएगा। आभार किसा बाते सबको विजे दे सबको जैसा है। हमारे अरिदर पिछले हजार साल से आपके अनुषा, वो क्या कमी आ गई है जिसमें कि हम हजार साल से अभी मुझे मुझें के, कभी मूबलों के, कभी यूनुपियंस के और आज अमेरिकन्स के, हम गुरामी बनना चाहते हैं। जो बहुत बड़ी दुर्गुन हैं जिसके बारे में आपने कहा, कि हम हजार साल से बार बार दूसरों की गुलामी में क्यों फसते हैं। कभी मुसलमानों की गुलामी में जिनको हम मुगल कहते हैं वहां फस गए तीन-चार सो साल अंग्रेजों के साथ, फिर फ्रांसीसियों के साथ, डच लोगों के साथ, पूर्चुगीज लोगों के साथ तो सबसे जादा, साड़े-चार सो साल भारत का बहुत-बड़ा इलाका गुलामरा, कारण क्या है? मेरी अपनी समझ और माननेता के हिसाब से मैं कहता हूँ, आपकी समझ दूसरी हो सकती है, पिछले 1200 वर्षों में हमारे देश की सब्विता में जो सबसे बड़ी एक बुराई गुसी, 1500 साल का हैं, वो यही कि हमने समाज को जो बाटा है, अलग-अ जातियों के आधार पर वर्गों में, जातियों के वर्ग बना दिये, यह अगरा वर्ग, यह पिछला वर्ग, कुछ जातियां आगे, कुछ जातियां पीछे, और उसके आधार पर उचा नीचा कर दिया, कि जैसे कोई भ्रामण है, वो पंडिताई का काम करता, तो उचा हो चमार है वो हाथ से कोई जूता बनाता है तो नीचा हो गया हमारे यहां ये व्यवस्था कभी रही होगी तो कर्म के आधार पर थी जन्म के आधार पर कभी नहीं थी हम जन्म के आधार पर अपने वर्ग कभी नहीं बनाते कर्म के आधार पर वर्ग बनाए हैं हमने कभी तो ज जब हमने जन्म के आधार पर इसको मानना शुरू किया होगा, वहाँ से गिरावट आई, और समाज में गिरावट जब आती है, तो राज्य भी उसका एक अंग है समाज का, तो उसमें भी गिरावट आई, और शक्ति हमारी छिंड बिन हुई, वह शक्ति कैसे छिंड बिन हुई, वह एक उधारण से समझ में आता है, अंग्रेजों का एक राजा, या अंग्रेजों का एक अधिकारी, रॉबर्ट क्लाइब जब यहाँ आता है, और बंगाल में लड़ाई रड़ता है, प्लासी के स्थान पर, और सिराजुत दौला को पराजित करता है, शड़यंत्र के हिसाब से, युद्ध के मैदान में नहीं, तो वो एक जुलूस निकालता है, और उस जुलूस में वो एक भगपते की बात कहता है, वो यह कहता है कि मैं जब जुलूस निकाला भारत में, कलकक्ता की सड़कों पर, तो मातर 300 सैनिक थे मेरे साथ, मैं और 300 सैनिक, भारत के हजारों लोग, सड़क के दोनों किनारे खड़े होकर, तालियां तो बजाते थे, लेकिन मेरे जुलूस पर कोई एक ईट और पत्थर भी फेग दिया होता, तो भारत का इतिहास कुछ और हो गया होता, यह उसने अपनी डायरी में लिखा, बाद में उसने उसका विशलेशन किया है, कि मैंने बहुत दिन सोचा भारत में ऐसा क्यों है, तो बाद में पता चला, कि जो सड़क के किनारे खड़े हुए लोग थे, वो सब पिछड़ी जातियों के थे, जिनको यह लगता था कि यह अंग्रेज हैं, वो भले हैं, अग्री जातियों पर हमला करने के लिए आये हैं, शायद हमारे उध्धारक बनेंगे, इसलिए हम तो तालिया ही बजाएं, क्योंकि हमारा शोचन यह अगली जाती, अगली जाती वाले कर रहे हैं, फॉर्वर्ड लोग, हमारा सोचन कर रहे हैं, तो उन्होंने अंग्रेजों का स्वागत किया, और ना सिर्फ किया, बल्कि आज भी करते, आज भी करते, तो यह जो हमारे यहां हुआ है, जाती आधारित जन्म से, उसने हमारे समाज की शक्ति को छिन्विन किया, कमजोर किया, और समाज बट गया, अब हजारों जातिया हैं, तो हजारों में बटा हुआ समाज है, शक्ति पूरी खराब हो गई, साड़े चार जार से जादा जातिया हैं, गुरुप सलगलग उसके हिसाब से बने, तो उसी में हम टूट गए और डूब गए, इसी कारण मुझे ऐसा लगता है, और भी कोई कारण हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है कि हम बार बार गुलाम होए, और आज भी उसी गुलामी के लिए अभिशाफ्त बने होए, ये मेरा अपना मानना है, इसके अलग भी कोई हो सकता है, ये जो आप कह रहे हैं, ये अगड़ी पिछरी जाती का जो भेड हमारे देश के अंदर इसी तरह से दुर्वा के तुम रूप्षित आ गया, परंतु जो भी गुलाम रहे हैं, चाहे मुगलों के, मुसलमानों के, फिर बात में अंग्रेजों के, वो सब के सब अगड़ी जाती के रहे हैं, पिछरी जाती के नहीं रहे हैं, इसलिए कि पिछरी जाती अगड़ी जाती मिलकर लड़ नहीं पाएं, दुश्मनों से, आप पिछरे हैं, आपको अलग किया हुआ समाजने, अगड़े हैं, गुलाम हैं, तो समाज के पिछरे लोग अगड़ों के साथ नहीं आई लड़ने के लिए,